अब इस चैप्टर में चैप्टर का नाम क्या है? चैप्टर का नाम है manufacturing industries. यानी कि हम यहां पर क्या करेंगे, यहां पर हम manufacturing की बात करेंगे। जो भी ऐसी industries हैं, जो भी ऐसी फैक्ट्री हैं जो कि manufacturing का काम करती हैं, उनके बारे में हम बात करने वाले हैं। और इंडिया के कुछ खास manufacturing industries को हम देखने वाले हैं। अब यहां पर manufacturing जब हम देखते हैं तो ये economy के सेकेंड सेक्टर में आती है, यानी कि secondary sector में यह आता है। ये क्या चीज है भैया, इसको भी हम देखेंगे। यानी secondary sector के बारे में जानना पढ़ना हमारा यहां पर गोल है। अब यहां पर शुरू करते हैं तो यहां पर कहानी शुरू वैसे ही होती है जैसे ncert में हमेशा की जाती है। यानी कि एक बच्चा कोई है जो कि बच्चा कहीं पर घूमने गया है और उसको कुछ देखने को मिला है। तो यहां पर वही कहानी बताई गई है। कहानी क्या है? कहानी यह है कि एक बच्चा है जिसका नाम है हरीश, जो कि दिवाली के दिन अपने पेरेंट्स के साथ मार्केट गया और वहां पर उसने क्या खरीदा, यानी अपने पेरेंट्स के साथ उसने क्या खरीदा, शूज खरीदा, क्लॉथ्स खरीदे, अब खुद के लिए, हरीश के लिए खरीदा गया। अब यहां पर उसकी मां जो थी उसने कुछ यूटेंसिल्स खरीदे, शुगर खरीदा, टी खरीदा, दिया खरीदा, ये सारी चीजें खरीदी गई। अब यहां पर हरीश ने देखा कि जो शॉप्स हैं मार्केट में, मार्केट में जो दुकानें हैं वो एक तरीके से ऐसे आइटम्स से भरे हुए हैं जो कि बिकने के लिए वहां पर रखे गए हैं। भाई मार्केट में तुम भी जाते हो तो क्या देखते हो कि हर दुकान में बहुत सारे सामान रखे हुए हैं जो कि बिकते हैं, ठीक। अब यहां पर यह एक तरीके से सोचता है, समझता है कि भाई देखो यहां पर इतने सारे आइटम्स हैं, ये इतनी ज्यादा संख्या में कैसे यहां पर मौजूद हैं, कैसे यहां पर बिक रहे हैं। तो उसके फादर उसको समझाते हैं। क्या समझाते हैं कि भाई देखो कि जो शूज हैं, क्लॉथ्स हैं, शुगर हैं, ये सारे मैन्युफैक्चर किए जाते हैं मशीन्स के द्वारा बड़े-बड़े industries में, और कुछ जो यूटेंसिल्स हैं, बर्तन हैं और भी जो चीजें हैं वो स्मॉल industries में बनाई जाती हैं। और वहीं जो दिया होता है ना, जो दिया आप दिवाली में जलाते हैं, उनको लोगों के द्वारा बनाया जाता है, जो कारीगर होते हैं वो बनाते हैं अपने घर के छोटे-छोटे स्मॉल स्केल इंडस्ट्री में। यानी आपने क्या समझा यहां से? यहां से समझा कि आप अपने आसपास जो भी चीजें इस्तेमाल करते हैं, जो भी मटेरियल आप खरीदते हैं अपने यूज के लिए, जैसे मैं यहां पर कंप्यूटर लेकर बैठा हुआ तो ये कंप्यूटर हो गया, या फिर कोई आप चीज इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे आप बर्तन इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे आप सीमेंट आपने इस्तेमाल होते हुए देखा है, आपने छड़ देखा है, स्टील देखा है, बहुत सारी चीजें हम इस्तेमाल करते हैं। ये सारी कहां बनती हैं? ये सारी चीजें बनती हैं फैक्ट्रीज में, industries में, और कई तरीके की industries होती हैं। तो सभी चीजों को हम यहां पर समझने वाले हैं। अब यहां पर जब हम इस चैप्टर को शुरू करेंगे तो सबसे पहले हमारे सामने क्या आ जाता है, यहां पर इस चैप्टर को शुरुआत करने के साथ ही आपको एक वर्ड, यानी कि एक वर्ड का डेफिनेशन, manufacturing क्या होता है, ये समझाया गया है। तो देख लीजिए यहां पर manufacturing का डेफिनेशन आपको देखने को मिल गया।
Production of goods in large quantities after processing from raw materials to more valuable product is called manufacturing. तो भैया manufacturing का डेफिनेशन आपको यहां पर मिल गया, यानी कि अगर आपसे manufacturing का डेफिनेशन पूछे तो आप ncert से यहां से उठाकर इस डेफिनेशन को लिख सकते हैं, आपको मार्क्स मिलेंगे। अब यहां पर यह कह क्या रहा है इसको थोड़ा सा समझते हैं। यहां पर कह यह रहा है कि भैया देखिए जो manufacturing है ये होता क्या है, ये एक तरीके का प्रोसेस है जिसमें हम चीजों को बनाते हैं, आइटम्स को बनाते हैं, गुड्स को बनाते हैं बहुत बड़ी संख्या में, और बहुत बड़ी संख्या में बनाते हैं। कैसे? रॉ मटेरियल्स को लेते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं और उससे कुछ नया कीमती चीज बनाते हैं। भैया इसका मतलब क्या हुआ? मतलब सिंपल है, आपके पास पत्थर है, आपने पत्थर को तोड़ा, उसको प्रोसेस किया, उससे सीमेंट बना दिया। पत्थर को आप यूज नहीं कर सकते थे डायरेक्ट, या फिर पत्थर की कीमत आपके पास बहुत कम थी, लेकिन अब जो सीमेंट है ना उसकी आपके पास कीमत बहुत ज्यादा है। उसी तरीके से जो आयरन ओर होता है, आयरन ओर को खान कर माइनिंग करके निकाला जाता है, उसको फैक्ट्रीज में, industries में प्रोसेस किया जाता है, उससे आयरन बनाया जाता है, या फिर स्टील आगे और प्रोसेस करके बनाया जाता है। तो पहले जो आयरन ओर था वो रॉ मटेरियल था, आयरन ओर को हमने प्रोसेस किया इंडस्ट्री में और फिर स्टील बनाया, आयरन बनाया और भी जो चीजें हम बना सकते हैं बनाया। तो हमने क्या किया, एक ज्यादा वैल्यूएबल प्रोडक्ट बनाया। यही होता है हमारा manufacturing. अब ठीक है, यहां पर आगे क्या कहता है देखते हैं। तो यहां पर आगे कहता है कि भैया देखो जो पेपर यूज करते हैं ना, वो पेपर मैन्युफैक्चर किया जाता है वुड से, यानी जो वुड, जो पेड़ में हमें लकड़ियां मिलती हैं उसको प्रोसेस करके पेपर बनता है। शुगर जो हम खाते हैं, चीनी हम खाते हैं, वो शुगर केन से बनता है, और साथ ही आयरन और स्टील जो है ये आयरन ओर से बनता है, और साथ में एल्यूमिनियम बनता है बॉक्साइट से। यानी बॉक्साइट क्या है, एक तरीके का रॉ मटेरियल है, उसको लेते हैं, प्रोसेस करते हैं और क्या हम बनाते हैं, एल्यूमिनियम बनाते हैं। तो ये क्या हो गया, एक तरीके का manufacturing प्रोसेस हो गया, समझ गए। अब यहां पर आगे कहता है कि do you also know that some type of clothes are manufacturing manufactured from yarn which itself is an industrial product. अब यहां पर क्या कह रहा है, यहां पर आपको समझाना क्या चाह रहा है। यहां पर कहता है कि क्या आपको पता है कि आप जो कपड़े पहनते हैं वो यार्न से बनता है, यार्न से बनता है, और यार्न जो है ना वो खुद में एक इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट है। यार्न मतलब सिंपली आप कह सकते हैं धागा, जो धागा आप जानते हैं वही यार्न हो गया। अब यहां पर किसका क्या मतलब हुआ, यहां पर आपने क्या समझा? यहां पर मतलब यह हुआ कि अभी तुरंत हमने क्या देखा कि भाई रॉ मटेरियल को प्रोसेस करके हम एक ज्यादा वैल्यूएबल प्रोडक्ट बनाते हैं तो वो हमारा manufacturing होता है। लेकिन कई बार होता है कि एक दूसरी फैक्ट्री, एक दूसरी इंडस्ट्री ने कोई फाइनल गुड बनाया, कोई manufacturing करके कोई प्रोडक्ट बनाया, उसको लेकर हम फिर से manufacturing करते हैं। यानी कि क्या हुआ, सबसे पहले जैसे यही यार्न का एग्जांपल लेते हैं, सबसे पहले फैब्रिक लिया गया। फैब्रिक, फैब्रिक क्या होता है भैया? फैब्रिक देखो, फैब्रिक का एग्जांपल हो गया जो जो शीप होते हैं जिनसे जो वूल निकलता है, जो उनके ऊपर का जो रेशा होता है ना, पतला पतला रेशा, जैसे आपके शरीर के ऊपर बाल हैं, ये छोटे छोटे बाल हैं, तो ये एक तरीके का रेशा हो गया। उसी तरीके से जो आपका वूल बनाने के लिए जो रेशे इस्तेमाल होते हैं वो फैब्रिक हो गया। उस रेशे को प्रोसेस करके, उसकी सफाई करके और प्रोसेस करके क्या बनाया गया, उससे यार्न बनाया गया। यार्न एक इंडस्ट्री में बना, वो फाइनल गुड बना यार्न, फिर उसको दूसरी इंडस्ट्री में ले जाया गया, वहां पर उस इंडस्ट्री ने उस यार्न को प्रोसेस करके कपड़े बना दिए। तो ये क्या हो गया, यहां पर हुआ कि भाई manufacturing का मतलब ये नहीं कि सिर्फ रॉ मटेरियल से हम फाइनल गुड तैयार करेंगे, कई बार हम दूसरी इंडस्ट्री द्वारा बनाई गई चीजों का इस्तेमाल करते हैं नई चीजें बनाने में। जैसे आयरन ओर की फैक्ट्री में क्या हुआ, आयरन की फैक्ट्री में क्या हुआ, आयरन ओर से आयरन बना, फिर वो आयरन का इस्तेमाल कई दूसरी जगहों पर भी होता है। जैसे कहीं पर इंडस्ट्री में क्या बना, स्टील बना, स्टील बन गया, स्टील एक फाइनल प्रोडक्ट है। स्टील को फिर दूसरी कार की इंडस्ट्री में ले जाया गया और स्टील को तोड़ मरोड़ कर दूसरा डिजाइन देकर क्या किया गया, कार बना दिया गया। तो क्या हो गया कि हम रॉ मटेरियल का तो इस्तेमाल करते हैं, साथ में इंडस्ट्री के द्वारा बनाए गए प्रोडक्ट का भी इस्तेमाल करके ज्यादा वैल्यूएबल प्रोडक्ट बनाते हैं। ठीक है, ये तो चीज क्लियर हो गई। अब आगे यहां पर देखते हैं, आगे यहां पर एक और चीज बताई जा रही है, people employed in the secondary activities manufacture the primary materials into finished good. तो यहां पर मैंने शुरुआत में ही आपसे क्या, क्या कहा था कि भाई देखो जो manufacturing है ना, ये एक तरीके की सेकेंडरी एक्टिविटी है, यानी secondary sector में आती है। अब ये secondary sector क्या चीज है? secondary sector आपने economy में पढ़ा होगा, नहीं पढ़ा तो मैं बता देता हूं कि प्राइमरी सेक्टर, secondary सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर में हम economy को डिवाइड करते हैं। वहां पर प्राइमरी सेक्टर क्या होता है, जहां पर हम नेचर से चीजें प्राप्त करते हैं। जैसे हमारा एग्रीकल्चर क्या है, एक तरीके का प्राइमरी एक्टिविटी है। जो डेयरी है यानी जो दूध का उत्पादन है वो क्या हो गया, प्राइमरी एक्टिविटी हो गया। उसी तरीके से जो हमारा माइनिंग हो गया वो एक तरीके का प्राइमरी एक्टिविटी हो गया। अब secondary sector क्या होता है? secondary सेक्टर होता है जहां पर हम प्राइमरी सेक्टर में उत्पन्न हुई चीजों को, यानी डेयरी का दूध हो गया या फिर शुगर केन हो गया या फिर आपका कोई और चीज हो गया, जैसे पोटैटो हो गया, उसको इस्तेमाल करके हम कोई नई चीज बनाते हैं। जैसे पोटैटो का इस्तेमाल करके हम secondary सेक्टर में क्या बना सकते हैं, इंडस्ट्री में क्या बनता है भैया, जो लेज खाते हो, जो पोटैटो चिप्स खाते हो, वो क्या है, वो secondary सेक्टर का प्रोडक्शन है। और वहीं जो पोटैटो क्या हो गया, वो क्या हो गया, प्राइमरी सेक्टर का प्रोडक्ट हो गया। ठीक है, समझ गया कि प्राइमरी सेक्टर क्या हो गया, secondary सेक्टर क्या हो गया। उसी तरीके से माइनिंग का एग्जांपल देखो कि जो तुम्हारा माइनिंग करके आयरन ओर निकाला गया जमीन के अंदर से माइनिंग करके, वो क्या हो गया, वो प्राइमरी सेक्टर का एक्टिविटी हो गया। लेकिन जब हम उस आयरन ओर को प्रोसेस करके आयरन बना देते हैं तो ये जो प्रोसेस हुआ ना, ये सेकेंडरी एक्टिविटी हो गया, secondary सेक्टर का एक्टिविटी हो गया। फिर सर ये टर्शियरी सेक्टर क्या होता है? टर्शियरी सेक्टर को हम सर्विस सेक्टर भी कहते हैं, यानी कि हम क्या करते हैं, हम अपना सर्विस प्रोवाइड करते हैं, हम कोई चीज का manufacturing नहीं करते हैं, बल्कि जो प्राइमरी सेक्टर है, secondary सेक्टर है, उसको सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं या फिर सोसाइटी को भी सर्विसेज। जैसे टीचर का जो जॉब है वो क्या है, एक तरीके से टर्शियरी सेक्टर का एक्टिविटी है। पुलिस का जॉब टर्शियरी सेक्टर का एक्टिविटी है। क्या टीचर और पुलिस कुछ चीजें manufacturing करते हैं? क्या वो आयरन ओर से आयरन बनाते हैं क्या? नहीं, कुछ भी नहीं करते हैं, बल्कि वो सर्विस प्रोवाइड करते हैं सोसाइटी में जो दूसरे लोगों हैं, लोग हैं उनको अपनी सेवा प्रदान करते हैं। ठीक है, समझ गया प्राइमरी secondary टर्शियरी क्या चीज है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहां पर आगे कहा रहा है वही चीजें जो मैंने अभी आपको समझाया, the workers employed in steel factories, car, breweries, textile industries, bakeries और फॉल इनटू दिस कैटेगरी। यानी कि जिन भी फैक्ट्रीज के बारे में आप जानते हैं वो सभी जो फैक्ट्री है, इंडस्ट्री है, वो सारे कहां आते हैं, सेकेंडरी एक्टिविटी में ही आते हैं। अब कुछ जो लोग होते हैं वो सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, जो कि मैंने आपको समझा दिया। यहां पर हम मेनली बात करने वाले हैं manufacturing industries के बारे में, जो कि secondary सेक्टर में आता है। ये तो मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। अब आगे देखते हैं। अब आगे यहां पर कहता है, या फिर हमें समझना है कि भाई ये जो manufacturing इंडस्ट्री है ये हमारे लिए इतना इंपॉर्टेंट क्यों है, इसके बारे में हम एक पूरा चैप्टर क्यों पढ़ रहे हैं। तो भैया इसलिए ना कि जब हम economy की बात करते हैं, किसी भी देश के डेवलपमेंट की बात करते हैं, किसी भी देश के इकोनॉमिक स्ट्रेंथ, इकोनॉमिक ताकत की बात करते हैं, तो हमेशा बात किया जाता है कि उस देश में manufacturing industries कितना डेवलप है। जितना ज्यादा manufacturing इंडस्ट्री डेवलप होगा उतना ज्यादा उस देश का हम इकोनॉमिक पावर मानेंगे। जैसे अभी अगर आप चाइना को देखें वर्ल्ड में, चाइना को माना जा रहा है कि वो अमेरिका को भी टक्कर दे रहा है और बहुत ज्यादा पावरफुल हो चुका है। क्यों? क्योंकि चाइना में manufacturing industries बहुत मजबूत हैं, बहुत अच्छी हैं, बहुत सारी चीजें उत्पादन करती हैं। और हमारा देश भी चाहता है क्या कि हमारा देश भी manufacturing industries में आगे बढ़े। इसलिए हम क्या कर रहे हैं, manufacturing पर सरकार भी बहुत जोर दे रही है और आप भी यहां पर आपको इतने छोटे से 10वीं क्लास में ही पढ़ाया जा रहा है manufacturing के बारे में, क्योंकि ये economy के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है। ठीक है, अब यहां पर आगे देखते हैं, आगे टॉपिक आ जाता है क्या हमारे सामने, टॉपिक आ जाता है इंपॉर्टेंस ऑफ manufacturing, यानी manufacturing क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या हमें फायदा प्रोवाइड करता है manufacturing, सोसाइटी को क्या प्रोवाइड करता है, ये जरा सा देख लेते हैं। Manufacturing sector is considered the backbone of development in general and economic development in particular, mainly because भैया देखो जो manufacturing सेक्टर है ना उसको पूरे कंट्री का इकोनॉमिक डेवलपमेंट या फिर जनरल जो विकास डेवलपमेंट की बात करते हैं ना, उसमें बैकबोन माना जाता है। यानी कि अगर आपके देश का manufacturing industry का डेवलपमेंट हो रहा है तो आपका देश डेवलप कर रहा है। अगर आपका manufacturing डेवलपमेंट स्लो है तो आपका देश में डेवलपमेंट बहुत स्लो है। अब भैया क्यों है ऐसा, ये देखते हैं। अब यहां पर कुछ पॉइंट्स है, सभी पॉइंट्स को हम देख लेते हैं। यहां पर कहा जा रहा है manufacturing industries not only help in modernising agriculture which forms the backbone of our economy, they also reduce the heavy dependence of people on agricultural income by providing them jobs in secondary and tertiary sector. अब यहां पर कहा जा रहा है कि देखो भैया, जो हम लोग का प्राइमरी सेक्टर है जिसमें एग्रीकल्चर है, माइनिंग है, वो एक तरीके से बैकबोन है हमारी economy का, उसके बिना आप कुछ नहीं कर सकते। मतलब, मतलब ये कि यार तुम लोग कुछ भी कर लो, तुम लोग को अगर खाना नहीं मिलेगा, भोजन नहीं मिलेगा जो कि एग्रीकल्चर से मिलता है, तो तुम क्या करोगे बड़े-बड़े फैक्ट्री लगाकर। तो यहां पर यही कहता है कि देखिए जो एग्रीकल्चर है ना, वो हमारा बैकबोन है economy का, उसको एक तरीके से manufacturing industry बहुत हेल्प करता है। हेल्प तो करता ही है, उसके साथ ही क्या प्रोवाइड करता है, उसके साथ ही एग्रीकल्चर के ऊपर लोड कम करता है। कैसे? बहुत बड़ी संख्या में लोगों को जॉब प्रोवाइड करके। अगर बहुत बड़ी संख्या में लोगों को जॉब मिलता है तो उससे क्या होता है कि एग्रीकल्चर सेक्टर के ऊपर क्या होगा, लोड कम होगा। लोड कम होने का मतलब, मतलब कि वहां पर कम लोग काम करेंगे। कम लोगों का काम करने का मतलब क्या हुआ सर, कम लोग काम करेंगे तो ये अच्छा चीज कैसे है? अच्छा इसलिए भैया कि कम लोग काम करेंगे तो उनको इनकम ज्यादा होगा। कुछ लोगों को इनकम manufacturing से हो जाएगा, कुछ लोगों को सर्विस सेक्टर से इनकम हो जाएगा, तो economy में सभी लोगों को इनकम ज्यादा होगा। ठीक है, यानी कि, यानी कि manufacturing जब डेवलप होगा तो ज्यादा लोगों को जॉब मिलेगा और हमारे देश का विकास ज्यादा होगा। ठीक है, आगे यहां पर कहता है कि भैया देखो जो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है ना, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि ये हमें हमारे देश में से अनएम्प्लॉयमेंट और पॉवर्टी को हटाने में मदद करता है। यानी कि हमारे देश में जो गरीबी है या फिर बेरोजगारी है उसको खत्म कैसे किया जा सकता है? अगर हमारा इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट होगा तो ज्यादा लोगों को जॉब मिलेगा, ज्यादा लोग पैसे कमाएंगे, तो क्या होगा, हमारे देश का तो डेवलपमेंट होगा ही, हमारे देश में पॉवर्टी भी खत्म होगी और साथ में अनएम्प्लॉयमेंट भी खत्म होगा, यानी बेरोजगारी भी खत्म होगी। और ये एक तरीके से हमारा शुरू से ही गोल रहा है जब से हमारा देश आजाद हुआ है। यानी कि जब देश आजाद हुआ था तो क्या किया गया था, बहुत सारे पब्लिक सेक्टर industries खोले गए थे, बहुत सारे ज्वाइंट सेक्टर वेंचर्स खोले गए थे, ताकि हमारे देश में जो रीजनल डिस्पैरिटी है या फिर जो गरीबी है या फिर इकोनॉमिक डिस्पैरिटी है उसको कम किया जा सके। और हमारे देश में जो अलग-अलग इलाके हैं जहां पर बहुत गरीबी है, बहुत स्थिति खराब है, लोगों को लोग अनएम्प्लॉयड हैं, लोगों के पास सामने पॉवर्टी का चैलेंज है, ये सारी चीजें खत्म की जा सके। इसलिए हम क्या करते हैं, हमेशा से ही जब से देश आजाद हुआ है इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के ऊपर काफी जोर देते हैं। ठीक है, अब आगे यहां पर आगे क्या कहता है, आगे कहता है कि भैया देखो manufacturing industries अगर मजबूत होगी तो हम क्या करेंगे, कुछ चीजें बनाएंगे। मतलब कोई इंडस्ट्री है, फैक्ट्री है, तो वो क्या करेगी, कुछ चीजों का प्रोडक्शन करेगी। जैसे कोई फैक्ट्री है वो खिलौना बनाती है, कोई फैक्ट्री है स्टील बनाती है, कोई फैक्ट्री कार बनाती है। तो जब हम इन चीजों को इंडिया से बाहर विदेशों में बेचेंगे तो उससे क्या होगा, हमारा ट्रेड और कॉमर्स बढ़ेगा और उससे हमें बहुत ज्यादा फॉरेन एक्सचेंज देखने को मिलेगा। हमारे देश में बहुत सारा फॉरेन एक्सचेंज आएगा, मतलब, मतलब डॉलर आएगा, यूरो आएगा, पाउंड आएगा हमारे देश में। अब ये चीजें क्यों इंपॉर्टेंट है? ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम अगर विदेश से कुछ खरीदने जाएंगे तो हम लोगों को इन डॉलर में ये सारी पेमेंट करनी होती है। जैसे हम तेल लाते हैं विदेशों से, पेट्रोल डीजल क्रूड ऑयल जो होता है वो विदेशों से लाते हैं, उसके लिए पेमेंट हमें डॉलर में करना होता है। तो डॉलर आप, आपके पास नहीं रहेगा तो कैसे तेल खरीदिएगा? डॉलर आएगा कहां से? डॉलर आएगा जब चीजों को आप विदेश में बेचिएगा तब आपके पास डॉलर आएगा। समझ गए? तो भाई एक्सपोर्ट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक्सपोर्ट करेंगे क्या? जब हम फैक्ट्री खोलेंगे, फैक्ट्री में कुछ बनाएंगे, उसको एक्सपोर्ट करेंगे तो पैसे कमाएंगे, फिर हम विदेश से कुछ खरीदेंगे। सही बात है? बिल्कुल सही बात है। तो समझ गए, हमारे लिए manufacturing इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें एक्सपोर्ट करना है, जिससे हम फॉरेन एक्सचेंज कमाकर अपने देश की जरूरत की चीजें विदेशों से खरीद सकें। अब यहां पर आगे क्या कहता है, आगे कहता है countries that transform their raw materials into a wide variety of finished good of higher value as are prosperous. यानी कि जो भी देश, अगर हम दुनिया में सभी देशों को देखें, जो भी देश जिनके पास ये कैपेसिटी है, ये पावर है कि वो अपने रॉ मटेरियल को, मतलब आयरन ओर निकला या फिर और भी कोई चीज निकला, उसको जब वो प्रोसेस करके बहुत सारे फिनिश्ड गुड तैयार करते हैं जो कि हायर वैल्यू के होते हैं, तो वो देश अमीर होते हैं। मतलब, मतलब है रॉ मटेरियल जैसे आयरन ओर मिल रहा है दस रुपए केजी, दस रुपया पर केजी मिल रहा है, हमने उसको प्रोसेस किया, इंडस्ट्री में डाला, उससे स्टील बना दिया, आयरन बनाया फिर स्टील बनाया। अब स्टील बना दिया तो स्टील जो है वो सौ रुपया पर केजी बिक रहा है। तो ये क्या हो गया, पहले हमने क्या किया, ज्यादा सस्ती चीज को प्रोसेस करके ज्यादा महंगी चीज का उत्पादन किया और हमें क्या हुआ, नब्बे रुपए का वैल्यू हमें ज्यादा बढ़ गया। समझ गए? तो ये यही बात यहां पर कहा जा रहा है कि पहले हम दस रुपए की चीज अगर विदेश में बेचते तो हमें दस रुपया मिलता, लेकिन दस रुपए की चीज को प्रोसेस करके हमने सौ रुपया बनाया और सौ रुपए की चीज को हमने जाकर बेच दिया विदेशों में, तो क्या हुआ, हमें ज्यादा इनकम हुआ, ज्यादा प्रॉफिट हुआ। ठीक है, अब यहां पर आगे यहां पर क्या कहता है कि इंडिया जो है, इंडिया अमीर तभी हो सकता है जब हम अपने manufacturing industries को डाइवर्सिफाई करें और उसको इंक्रीज करें एज क्विक एज पॉसिबल।
मतलब, मतलब कि जितनी जल्दी हम अपने manufacturing industries को बेहतर बना सकते हैं, ज्यादा उसमें उत्पादन कर सकते हैं और साथ में डाइवर्सिफाई कर सकते हैं। डाइवर्सिफाई कहने का मतलब कि पहले हम एक चीज बनाते थे, अब हम दस तरीके की चीज बनाने लगे। तो वही बात यहां पर की जा रही है कि हम डाइवर्सिफाई कर देंगे, हम लोग का अच्छा होगा डेवलपमेंट। ठीक है, समझ गए। अब आगे देखते हैं, आगे यहां पर क्या कहता है, agriculture and industry are not exclusive of each other. अब यहां पर आपको एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री मतलब प्राइमरी सेक्टर और secondary sector के बीच में रिलेशन समझना है। तो यहां पर मेनली आपको एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री की बात की गई। अब देखते हैं कि इन दोनों में क्या रिलेशन है, ये दोनों एक दूसरे के साथ कैसे इंटरेक्ट करते हैं। अब यहां पर यह कहता है they move hand in hand, मतलब कि दोनों एक दूसरे के साथ आगे बढ़ते हैं। मतलब अगर manufacturing industry का डेवलपमेंट होगा तो एग्रीकल्चर को भी बढ़ावा मिलेगा, और अगर एग्रीकल्चर को बढ़ावा मिलेगा तो साथ में manufacturing industry भी डेवलप होगी। कैसे, देखते हैं। अब यहां पर कहता है कि भाई देखो, जो एग्रो industries है इंडिया में, उनकी वजह से एग्रीकल्चर को बहुत ज्यादा रेज मिला है, बहुत ज्यादा एक तरीके से डेवलपमेंट हुआ है। कैसे? उसकी प्रोडक्टिविटी बढ़ाकर। अब बोले कि सर क्या हुआ, क्या समझ में नहीं आया। भैया देखो, यहां पर जैसे कहा जा रहा है एग्रो industries, एग्रो industries में क्या आएगा? एग्रो industries कहने का मतलब है कि वैसे industries जो कि एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंडेंट हैं, जैसे शुगर केन से शुगर का उत्पादन। अगर हमारे पास शुगर का फैक्ट्री होगा और हम बहुत सारा शुगर बनाएंगे, किस चीज से? शुगर केन से। तो यहां पर क्या होगा, जितना भी शुगर केन का उत्पादन होगा उसको शुगर बनाने के लिए खरीद लिया जाएगा। अब किसान बोलेंगे अरे यार बिक रहा है और प्रोडक्शन करो शुगर केन का, तो क्या होगा, एग्रीकल्चर यानी कि शुगर केन का प्रोडक्शन बढ़ेगा। ठीक है, अब उसी तरीके से हम लोग क्या करते हैं, हम लोग किसी और चीज का उत्पादन करते हैं, जैसे पोटैटो है, पोटैटो, पोटैटो हो गया, पोटैटो का उत्पादन करती है जो किसान करते हैं पोटैटो का उत्पादन, फैक्ट्री लगता है किस चीज का, चिप्स बनाने का, पोटैटो से चिप्स बनने लगता है। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर होगा कि भाई चिप्स बनाने वाली कंपनी सारी पोटैटो आकर खरीद लेती है। तो किसान बोलेंगे अरे भैया पोटैटो बिक रहा है और पोटैटो उगाओ। तो क्या हो रहा है यहां पर, दोनों industry साथ में चल रहे हैं, एक इंडस्ट्री ग्रो कर रहा है तो साथ में एग्रीकल्चर भी ग्रो कर रहा है। समझ गए, ये चीज यहां पर आपको कहना समझाने की कोशिश की जा रही है। अब यहां पर केवल मैंने एक तरफ से समझाया, लेकिन आपके यहां पर चैप्टर में दोनों तरफ से समझाया गया, दोनों तरफ से बताया गया, उसको भी देख लेते हैं। अब यहां पर कह, क्या कह रहा है कि भाई अगर देखो एग्रो इंडस्ट्री बढ़ती है तो उससे एग्रीकल्चर को मेजर बूस्ट मिलता है, बहुत बूस्ट मिलता है। कैसे, मैंने समझा दिया, ठीक है। अब यहां पर कहता है कि भाई देखिए दोनों एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं। अब यहां पर एग्रो इंडस्ट्री एग्रीकल्चर के ऊपर कैसे डिपेंडेंट है, तो यहां पर यह डिपेंडेंट है क्योंकि एग्रीकल्चर से उन्हें रॉ मटेरियल मिलता है और रॉ मटेरियल मिलता है तो वो तो मैंने समझा दिया कि रॉ मटेरियल शुगर केन मिलता है शुगर बनाने के लिए, पोटैटो मिलता है पोटैटो चिप्स बनाने के लिए, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप अगर ध्यान दीजिएगा, देखिएगा, पढ़िएगा तो बहुत एग्जाम्पल आपको मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन इसका उल्टा भी होता है, मतलब, मतलब एग्रीकल्चर जो है ना वो एग्रो Industries के ऊपर बेस्ड है, मतलब एग्रो Industries अपना सामान एग्रीकल्चर बनाने में भी बेचती है। अब बोलेगा ये क्या चीज हुआ, ये क्या मतलब हुआ? मतलब हुआ कि भाई जब हम, जब आप एग्रीकल्चर करते हैं, जब आप खेती करते हैं तो आपको बहुत सारी चीजों की जरूरत होती है। बहुत सारी चीजें मतलब जैसे आपको डीजल पंप चाहिए एग्री इरिगेशन करने के लिए, ट्रैक्टर चाहिए, साथ में फर्टिलाइजर चाहिए, और भी बहुत सारी चीजें चाहिए, जैसे पाइप्स चाहिए इरिगेशन के लिए, मशीन्स चाहिए, बहुत सारे चाहिए। तो यहां पर ये चीजें कहां बनती हैं? ये चीजें बनती हैं Industries में। अब ये जो Industries है ना, ये एग्रीकल्चर को चीजें अपनी चीजें बेचती हैं। तो क्या हुआ कि अगर एग्रीकल्चर ग्रो कर रहा है तो साथ में आपका इंडस्ट्री भी ग्रो करेगा, मतलब कि दोनों एक दूसरे के साथ ग्रो करते हैं हमेशा। तो इस वजह से क्या होता है, इस वजह से होता है कि जो डेवलपमेंट है और कंपिटिटिवनेस है किस चीज का, हमारे देश में manufacturing industry का, उसकी वजह से सिर्फ ये नहीं हुआ कि एग्रीकल्चर को फायदा हुआ, बल्कि प्रोसेस जो था प्रोडक्शन का वो भी काफी एफिशिएंट हो गया। मतलब क्या हुआ सर, ये समझ में नहीं आया। मतलब ये हुआ कि भैया देखो, manufacturing industry जो थी उसमें काफी कंपटीशन बढ़ा, काफी उसमें एक तरीके से कंपिटिटिवनेस बढ़ा। उससे क्या हुआ कि जो एग्री-, एग्रीकल्चरिस्ट थे, मतलब जो किसान थे, वो एक तरीके से उन चीजों को खरीद कर, जो भी टूल्स बन रहे हैं इंडस्ट्री में उसको खरीद कर क्या कर रहे थे, अपना प्रोडक्शन बढ़ा रहे थे। प्रोडक्शन बढ़ा रहे थे तो ठीक है भाई, प्रोडक्शन बढ़ा रहे थे, लेकिन इसी बीच में क्या हुआ, प्रोडक्शन प्रोसेस जो था वो भी काफी एफिशिएंट हो गया, काफी अच्छा हो गया। कैसे? तो भैया पहले 10 लोग मिलकर एक एकड़ में खेती करते थे, अब एक ट्रैक्टर आया, उसने सारे खेत में खेती कर दिया, वो भी 4 दिन पहले लगता था, अब एक दिन में हो गया। तो क्या हुआ, एफिशिएंसी बढ़ा या फिर नहीं बढ़ा? जी हां बढ़ा। तो यहां पर आगे क्या कहता है, आगे कहता है in the present day और present day world of globalization our industry needs to be more efficient and competitive. यानी कि हमारे देश में जो इंडस्ट्री है उसको ज्यादा एफिशिएंट और ज्यादा कंपिटिटिव होने की जरूरत है। सेल्फ सफिशिएंसी से काम नहीं चलेगा, मतलब कि ऐसा नहीं कि हम अपनी जरूरत की चीजें खुद बना ले हैं तो हम लोग ऐस करना चाहिए, ऐसी बात नहीं होनी चाहिए। हम लोग को क्या करना होगा, हम लोग को ऐसी चीजें बनानी होगी जो कि पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड लेवल की क्वालिटी की हो और पूरे इंटरनेशनल मार्केट में कंपीट कर सके। और उसी वजह से, उसी तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इंटरनेशनल मार्केट में अपनी चीजें बेच सकते हैं और हमें फायदा हो सकता है।
ठीक है, ये चीजें समझ गए। अब आगे देखते हैं, आगे क्या कहता है। आगे यहां पर टॉपिक है contribution of industry to national economy, यानी जो इंडस्ट्री है इसका नेशनल economy में क्या योगदान है। तो यहां पर कहा जा रहा है कि पिछले दो डिकेड्स में, यानी कि पिछले 20 सालों में लगभग जो शेयर है manufacturing सेक्टर का वो हमेशा लगभग 17% के आसपास है पूरे जीडीपी का, और टोटल जो आपका इंडस्ट्री का है वो है 27%, उसमें से manufacturing सेक्टर है 17%, मतलब कि 100 में से 100 में से 27 है किसका, इंडस्ट्री का, उसमें से 17, मतलब कि 100 में से 17 जो है वो किसका है, manufacturing industry का है। ठीक है, और बाकी का जो 10% है वो आपका माइनिंग, क्वेरिंग, इलेक्ट्रिसिटी, गैस, ये सारी चीजों का है। लेकिन ये अच्छी जानकारी नहीं है या फिर अच्छा डाटा नहीं है। क्यों अच्छा डाटा नहीं है? क्योंकि जब आप दूसरे एशियन कंट्रीज को देखते हैं, दूसरे जो ईस्ट एशियन इकोनॉमीज देखते हैं, जैसे वियतनाम हो गया, म्यांमार हो गया, या फिर आपका इंडोनेशिया हो गया, जो आसियान देश है, उनको जब आप देखते हैं तो वहां पर आपको पता चलता है कि वहां पर यह डाटा 25 से 35% है। यानी हमारे देश में जहां 17% है, उनके देश में 25 से 35% है। तो देख लीजिए हमारे देश में manufacturing industries का जो डेवलपमेंट है वो कितना कम है दूसरे देशों के कंपेरिजन में। ठीक है, अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि भाई manufacturing जो है उसका जो ग्रोथ रेट है कि किस दर से वो लगातार हर साल बढ़ रहा है, ये है 7% पर एनम, यानी हर साल 7%। लेकिन जो हम लोगों को ग्रोथ रेट चाहिए अगले 10 सालों में वो कितना चाहिए, 12% चाहिए। मतलब 12% से ग्रोथ रेट होना चाहिए, हर साल 12% ज्यादा हमारे पास manufacturing होना चाहिए। तो ये हम लोग को रिक्वायर्ड है, लेकिन हो कितना रहा है पिछले 20 सालों से, 7%। लेकिन यहां पर थोड़ा सा हम लोग को सेटिस्फेक्शन की बात यह है कि भैया देखो 2003 से manufacturing जो है वो 9 से 10% लगातार ग्रो कर रहा है। अब यहां पर थोड़ा मोड़ा बात है तो इसको हम क्या करते हैं, इसको शॉर्ट में मैं थोड़ा सा डिस्कस कर देता हूं कि देखिए अगर सरकार अच्छी तरीके से पॉलिसी बनाए, इंटरवेंशन पॉलिसी अच्छी तरीके से बनाई जाए गवर्नमेंट के द्वारा, बहुत अच्छी तरीके से एफर्ट लगाई जाए, तो इंडस्ट्री जो है, इंडस्ट्री की प्रोडक्टिविटी भी बढ़ेगी और भी तरीके से इंडस्ट्री का डेवलपमेंट होगा। और इकोनॉमिस्ट मानते हैं कि हमारा जो टारगेट है अगले 10 सालों का वो हमारा अचीव हो सकता है। अब यहां पर सरकार ने क्या किया है, national manufacturing competitiveness council NMCC setup किया है ताकि इस चीज को किया जा सके, इस चीज को देखा जा सके। तो यहां तक आप समझ गए, यहां पर क्या हुआ सारी चीजें आप अभी तक समझ गए। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे सामने टॉपिक आ जाता है, क्या टॉपिक है, इंडस्ट्रियल लोकेशन।
इंडस्ट्रियल लोकेशन हम देख लेते हैं। इंडस्ट्रियल लोकेशन की बात करते हैं। इंडस्ट्रियल लोकेशन कहने का क्या मतलब है? मतलब है कि भैया इंडस्ट्री लगेगी कहां? इंडस्ट्री तो ठीक है, फैक्ट्री लगाना है, इंडस्ट्री लगाना है, इंडस्ट्री कहां लगेगा? इंडिया इतना बड़ा है, इंडिया में इतने सारे राज्य हैं, इतने सारे क्षेत्र हैं, कौन सा ऐसा जगह होगा जहां पर इंडस्ट्री लगाई जाएगी या फिर हमेशा लगाई जाती है? ये जरा जरा देख लेते हैं। यहां पर कहा जा रहा है कि भाई इंडस्ट्रियल लोकेशंस जो है ना वो काफी कॉम्प्लेक्स होते हैं नेचर में। मतलब कि किस जगह पे इंडस्ट्री लगाना है, फैक्ट्री लगाना है, ये डिसाइड करना काफी कॉम्प्लेक्स काम होता है। कैसे? क्योंकि कभी भी जब भी इंडस्ट्री को लगाने की बात होती है वहां पर कई सारी चीजों को ध्यान में रखा जाता है कि भाई वहां पर रॉ मटेरियल मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, या फिर उसको लाने में कितना खर्चा पड़ रहा है, लेबर लेबर कितनी आसानी से मिल रहा है, लोग कितनी आसानी से मजदूर वगैरह काम करने के लिए मिल रहे हैं, पैसे वहां पर मौजूद हैं या नहीं, पावर यानी इलेक्ट्रिसिटी वगैरह आती है या नहीं, मार्केट नजदीक है या नहीं, मतलब कोई प्रोडक्ट हमारा बन जाएगा उसको बेचने हम कहां जाएंगे, ठीक है। ये सारी चीजें देखकर ही कहीं भी इंडस्ट्री लगाई जाती है। लेकिन आप अगर देखिएगा तो बहुत कम ऐसे जगह होते हैं जहां पर सारे फैक्टर्स आपको एक ही जगह पर बहुत आसानी से मिल जाए, ऐसा जनरली होता ही नहीं है। तो यहां पर क्या किया जाता है, यहां पर यह किया जाता है कि जो manufacturing है वो ऐसे जगह पर लोकेट किए जाते हैं, ऐसे जगह पर लगाए जाते हैं जहां पर इन सभी चीजों को, जो भी फैक्टर्स हैं उन सभी को हम या तो बहुत सस्ते कीमत पर अरेंज कर लें या फिर उसको वहां पर एडजस्ट थोड़ा किया जाए कि भाई कहां पर लगाएं कि हम वो सब चीज सस्ते सस्ते दामों पर हो जाए। ये एक तरीके से हमेशा टारगेट होता है जब भी इंडस्ट्री लगाने की बात होती है। अब यहां पर कुछ और पॉइंट यहां पर कहा जा रहा है कि भैया देखो, जब इंडस्ट्रियल एक्टिविटी शुरुआत होती है अर्बनाइजेशन फॉलो करता है। मतलब मतलब सिंपल है कि भाई कहीं भी अगर फैक्ट्री लगी, इंडस्ट्री लगा, तो क्या होगा, वहां पर तुरंत ही शहर बनने लगेगा, लोग उस फैक्ट्री इंडस्ट्री के आसपास आकर बसने लगेंगे, रहने लगेंगे, और क्या होगा, धीरे-धीरे वो पूरा एक शहर बन जाएगा। और इसी तरीके से जो अर्बनाइजेशन है वो होता है इंडस्ट्री के साथ-साथ, ठीक है। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल है आपका जमशेदपुर शहर। जमशेदपुर का आपने नाम सुना होगा। वहां पर आज के 100 साल पहले या फिर उससे भी ज्यादा साल पहले क्या हुआ था, एक फैक्ट्री लगाई गई थी, समझ गए। अब उस फैक्ट्री के आसपास लोग रहने लगे, वहां काम करने लगे, कुछ और लोग आकर बसने लगे, और धीरे-धीरे क्या हुआ, धीरे-धीरे पूरा एक बड़ा सा शहर बन गया, जिसको कि आज हम जमशेदपुर सिटी या फिर टाटा शहर नाम से जानते हैं। एग्जाम्पल आपका बहुत अच्छा है, आप जमशेदपुर के बारे में चाहें तो थोड़ा सा पढ़ सकते हैं, जान सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे देखते हैं तो आगे यहां पर क्या कहा जा रहा है कि भाई समटाइम्स industries Sometime industries are located in और our इन और नियर द सिटीज. कई बार industries क्या होते हैं कि शहरों के अंदर या फिर शहरों के आसपास लगाए जाते हैं। अब यहां पर एक बात समझनी है कि भाई इंडस्ट्रियलाइजेशन और अर्बनाइजेशन वो हैंड इन हैंड चलते हैं, मतलब एक साथ दोनों चलते हैं। मतलब कहीं पर अगर इंडस्ट्री लगी तो भाई अर्बनाइजेशन होगा, और कहीं पर पहले से अर्बनाइजेशन हुआ है, शहर मौजूद है, तो उसके आसपास ही हमेशा इंडस्ट्री लगाने की कोशिश की जाती है। अब भाई बोलिएगा कि भाई शहरों के आसपास इंडस्ट्री लगाने का क्या फायदा है, क्यों लगाया जाता है? तो उसका रीजन है कि भाई जो शहर होते हैं, सिटीज होते हैं, वो industries को मार्केट प्रोवाइड करते हैं कि आप जब कोई चीज का उत्पादन कीजिएगा वो जाकर आप कहां बेचिएगा, ठीक है, तो आप शहरों में आसानी से बेच सकते हैं। इसके अलावा शहर में बहुत सारी सुविधाएं मौजूद होती हैं जो कि किसी इंडस्ट्री को रिक्वायर्ड होती हैं। कौन सी? जैसे banking, insurance, transport, labour, consultant, financial advice, सारी चीजें। आप अगर किसी जंगल के इलाके में जाइएगा तो क्या वहां पर आपको बैंक मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। इंश्योरेंस प्रोवाइडर मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। ट्रांसपोर्ट की सुविधा मिलेगी क्या? नहीं मिलेगी। लेबर आसानी से मिलेंगे क्या? बिल्कुल नहीं। कंसल्टेंट, फाइनेंशियल एडवाइस, ये सारी चीजें मिलेंगी क्या? नहीं जी। ये सारी चीजें जनरली मिलती कहां है? शहरों में मिलती है। इसी वजह से क्या होता है कि जो फैक्ट्रीज होती हैं वो जनरली कोशिश की जाती है कि शहरों में लगाई जाएं, ताकि हम जो हैं यानी जो फैक्ट्री वाले हैं वो इन सारी चीजों का लाभ उठा सकें। अब यहां पर कई बार क्या होता है, कई बार होता है कि एक ऐसा रीजन डेवलप हो जाता है जहां पर बहुत सारे industries एक जगह पर आकर लग जाते हैं। जैसे इंडिया में बहुत सारे शहर ऐसे हैं, जैसे चेन्नई, चेन्नई के आसपास आप अगर देखिएगा तो बहुत सारे industries वहां पर डेवलप हो रहे हैं, वहां पर लग रहे हैं या फिर पहले से चल रहे हैं। तो भाई वो एक तरीके से ऐसा इलाका डेवलप कर देते हैं जहां पर बहुत सारे industries मौजूद हैं और वो पूरा एक तरीके का इंडस्ट्रियल एरिया बन जाता है। और ये जो अर्बन सेंटर्स हैं जहां पर इन सारे industries को सपोर्ट किया जाता है, मतलब सभी industries को क्या चाहिए, सभी industries को ये सारी चीजें चाहिए भैया, बैंकिंग चाहिए, इंश्योरेंस, ट्रांसपोर्ट, लेबर, कंसल्टेंट, सभी चीजें चाहिए। तो वहां पर क्या हो गया, एक तरीके का एग्लोमरेशन economy डेवलप हो गया। मतलब कि इंडस्ट्री को जो भी चीजें चाहिए भैया यहां पर मौजूद है, आओ बगल में फैक्ट्री लगाओ और सारी सुविधाएं ले लो। तो ये क्या हो गया, एक तरीके का एग्लोमरेशन economy हो गया, ठीक है। अब यहां पर आगे क्या कहता है, gradually a large industrial agglomeration takes place, और इसी तरीके से धीरे-धीरे बहुत बड़ा इंडस्ट्रियल एग्लोमरेशन हो जाता है।
तो इंडिया में क्या, वर्ल्ड में, वर्ल्ड में जैसे चाइना का शेंजेन आप जानते होंगे, तो शेंजेन एक ऐसा रीजन है जहां पर बहुत सारी industries हैं। आपको कंप्यूटर से रिलेटेड कुछ भी प्रोडक्ट खरीदना है या फिर प्रोडक्शन करवाना है तो आप शेंजेन चले जाइए, वहां पर आपको बिल्कुल जो भी आपको प्रोडक्शन करवाना है, खरीदना है, आपको मिल जाएगा। हजारों की संख्या में फैक्ट्री है वहां पर। तो वो क्या है, एक तरीके का एग्लोमरेशन economy का एग्जाम्पल है कि वहां पर क्या हुआ, एक ही शहर के आसपास सारी सुविधाएं का फायदा लेने के लिए बहुत सारे industries एक जगह पर आ गए, एक साथ आ गए और क्या हो गया, एक तरीके से डेवलप किया एक एग्लोमरेशन economy का। ठीक है, अब यहां पर आगे कहा गया कि भाई in the pre independence world, यानी आजादी के पहले हम लोग का जो देश था वहां पर ज्यादातर जो manufacturing यूनिट्स थे वो आपको हमेशा ओवरसीज ट्रेड के पॉइंट ऑफ व्यू से सेटअप किए जाते थे। मतलब कि फैक्ट्री कहां लगाया जाता था, ऐसी जगह पर लगाया जाता था जहां से हम चीजों का उत्पादन करके बेच सकें। मतलब कहां बेचे भैया, विदेश में, यानी इंडिया से एक्सपोर्ट कर सकें। तो वो आपको कहां पर होता था, जो समुद्र के किनारे इलाके हैं, जैसे कि मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, इन सभी रीजन्स में फैक्ट्रीज जनरली आजादी से पहले लगते थे, क्योंकि मेन टारगेट क्या होता था कि इंडिया में नहीं बेचना है, हमको इंडिया से बाहर जाकर बेचना है। ठीक है, और इसके बाद लेकिन जब देश आजाद हुआ तो क्या हुआ कि बहुत सारे ऐसे रीजन्स आ गए जहां पर क्या होने लगा, बहुत सारे बहुत सारे इंडस्ट्रियल डेवलप्ड इंडस्ट्री वहां पर डेवलप होने लगी और अर्बन सेंटर्स बनने लगे और पूरा एक तरीके से इंडिया के अंदर, मतलब समुद्र के किनारे नहीं, अंदर वाले इलाके में बहुत सारा ज्यादा डेवलपमेंट होने लगा और एक तरीके से इंडस्ट्री सेटअप होने लगी। अब यहां पर एक चीज आपको दिखाई गई है, एक चीज पढ़ाया जा रहा है, वो क्या है, इंडस्ट्री मार्केट लिंकेज। अब ये क्या चीज होता है भैया, इंडस्ट्री मार्केट लिंकेज क्या चीज है? मतलब कि जो इंडस्ट्री है और जो मार्केट है ये एक दूसरे के साथ जुड़े हुए हैं, एक दूसरे का साथ लिंक्ड है। तो ये क्यों हमें पढ़ाया जा रहा है? मतलब कि भैया देखो, इंडस्ट्री क्यों लगती है मार्केट के लिए। मतलब कोई आप फैक्ट्री अगर लगा रहे हैं तो फैक्ट्री में आप कुछ चीजें बना रहे हैं, जैसे मान लीजिए आप क्या बना रहे हैं, कार बना रहे हैं। अब ये कार आप बना रहे हैं तो कार बना रहे हैं तो कार किसी को बेचिएगा तब न जाकर आपका प्रोडक्शन होगा फायदेमंद। मतलब कोई खरीदने वाला होना चाहिए। मतलब क्या होना चाहिए, मार्केट। किसी भी चीज को बेचने के लिए क्या होना चाहिए, मार्केट होना चाहिए। मार्केट का कहने मत, कहने का मतलब यह नहीं कि आप जहां पर सब्जी जाकर खरीदते हैं उसको मार्केट के यहां पर नहीं कहा जा रहा है। मार्केट का मतलब अगर आप कार बना रहे हैं तो कार खरीदने वाले लोग, कार खरीदने वाला पूरा व्यवस्था, उसके मार्केट हो गया। अगर आप बना रहे हैं टॉयज तो टॉयज का मार्केट हो गया, जहां पर आप टॉय जाकर बेचिएगा, जिन लोगों को बेचिएगा वो आपका मार्केट हो गया। मतलब कि मार्केट और इंडस्ट्री क्या है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं। मार्केट को इंडस्ट्री की जरूरत है अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए और इंडस्ट्री को जरूरत है मार्केट की अपनी चीजों को बेचने के लिए। तो इंडस्ट्री में क्या होता है, सबसे पहले इनपुट लगता है, मतलब रॉ मटेरियल डाला जाता है और इसके साथ ही बहुत सारे इंडस्ट्री के फैक्टर्स डाले जाते हैं प्रोडक्शन के, land, labour, capital, entrepreneur, infrastructure, ये सारी चीजें लगती हैं। इसके बाद क्या होता है, प्रोडक्शन किया जाता है। प्रोडक्शन जब हो जाता है तो ट्रांसपोर्ट किया जाता है। ट्रांसपोर्ट मतलब कि भैया प्रोडक्शन से पहले इसको फैक्ट्री में ट्रांसपोर्ट किया जाता है। फैक्ट्री में ट्रांसपोर्ट करके हम क्या करते हैं, यहां पर हम प्रोडक्शन करते हैं। प्रोडक्शन जब हम कर लेते हैं तो उसके बाद आउटपुट करते हैं, प्रोडक्ट बनाते हैं, उसको भेजते हैं कहां, मार्केट में बेच देते हैं वहां पर भेजकर। और फिर मार्केट से हम बेचते हैं तो क्या होता है, हमें पैसे मिलते हैं। पैसे फिर कहां आते हैं, वापस से फिर से हम ये रॉ मटेरियल खरीदते हैं, सारी व्यवस्था लगाते हैं, चीजों का उत्पादन करते हैं। तो मार्केट और इंडस्ट्री जो है ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, काफी एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट हैं। अब यहां पर कहा जा रहा है कि भाई जो मेन डिसीजन है फैक्ट्री लोकेशन का वो क्या है, लीस्ट कॉस्ट। ये तो हम पहले ही आपको बता चुके हैं कि भैया सबसे सस्ता जहां पड़ेगा वहां पर हमेशा फैक्ट्री लगाई जाती है, ठीक है। गवर्नमेंट पॉलिसीज, सब specialised labour also influence the location of industry. मतलब सरकार की सुविधा कैसी है, हमारे पास जो काम करना है उस काम को करने के लिए हमें लेबर मिल रहे हैं या नहीं, ये भी हमारे लिए क्या है, काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। मतलब भाई कॉस्ट ठीक है, कॉस्ट आपको कम पड़ रहा है कहीं पर फैक्ट्री लगाने के लिए, अच्छी बात है, लेकिन मान लीजिए वहां पर आपको वैसे लोग ही नहीं मिल रहे हैं जो कि आपका फैक्ट्री में काम कर सकें, या फिर सरकार वहां पर आपको फैक्ट्री ही नहीं लगाने दे रही है, तो आप क्या कीजिएगा। तो यहां पर क्या होता है, यहां पर एक तरीके से सारी चीजें फैक्टर करती हैं, लेकिन थोड़ा-थोड़ा, जैसे पैसे अगर सस्ता पड़ रहा है, सरकार की सुविधा भी है, लोग भी आपको मिल जा रहे हैं, आप तुरंत वहां फैक्ट्री लगाइएगा। लेकिन कहीं पर है कि भाई सारी चीजें नहीं मिल पा रही हैं, फैक्ट्री वहां पर नहीं लगाइएगा। सभी चीजों को देखकर फैक्ट्री लगाया जाता है। अब यहां पर एक चार्ट आपकी किताब में दिया गया है, ideal location of an industry, कि भाई इंडस्ट्री को लगाने का सबसे अच्छा लोकेशन कौन सा होता है। तो यहां पर क्या है, चार चीजें आपको चाहिए। चार चीजें क्या हैं, cost of production at site, यानी कि उस जगह पर हमें चीजों का उत्पादन करने के लिए कितना खर्चा लगेगा। मतलब वहां पर जो पावर है, पावर सप्लाई, उसका कॉस्ट कितना, यानी जो बिजली होती है ना उसका कॉस्ट कितना है, वहां पर आपको लैंड का कॉस्ट कितना है, वहां पर और भी सुविधाएं के कॉस्ट हमें कितने पड़ रहे हैं, यानी किसी चीज का उत्पादन करने के लिए हमें खर्चा कितना बैठेगा, ठीक है। Cost of obtaining raw material at site, यानी कि रॉ मटेरियल प्राप्त करने का खर्चा हमें कितना लगेगा वहां पर। मान लीजिए कि आपने कहीं पर फैक्ट्री लगाने के लिए सोचा, मान लीजिए कि आप फैक्ट्री लगाने के लिए सोचते हैं यूपी में, आपको रॉ मटेरियल कहां से लाना है? आपको रॉ मटेरियल लाना है केरला से। अब आपको वहां पर ट्रांसपोर्ट का खर्चा ही यूपी तक लाने में रॉ मटेरियल का बहुत ज्यादा पड़ जाएगा, तो फिर आप बोलेगा नहीं नहीं यूपी में मजा नहीं आ रहा है, इसको क्या करो ना, इसको तुरंत तमिलनाडु में लगा दो। तमिलनाडु में लगा दो तो क्या होगा, बगल में, केरल के बगल में है, हम लोग ट्रांसपोर्ट करके रॉ मटेरियल भी लेते आएंगे, यहां पर हम लोगों का जो और भी चीजें हैं वो भी हमें मिल जाएगी, एक्सपोर्ट भी अच्छा हो जाएगा, तो हम लोग क्या करेंगे, तमिलनाडु में लगा देंगे। ठीक है। Cost of distribution of product, मतलब मार्केट कितना दूर है। अगर आपने मान लीजिए आपको सामान बेचना है यूएसए में, आप बेच, आप उत्पादन कर रहे हैं कहां पर, इंडिया में, आपको यहां पर तो ठीक है सस्ता पड़ रहा है, लेकिन आप जब इसको ले जा रहे हैं यूएसए में तो वहां पर आपको बहुत महंगा बेचना बिक रहा है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज्यादा हो गया। तो यहां पर बहुत सारी चीजें ध्यान रखा जाता है। ये भी हमारा क्या हो गया, एक तरीके से हो गया। इसके बाद, इसके बाद decision to locate factory at site, मतलब कि फैक्ट्री को वहां पर लोकेट करने में आपको क्या परेशानी होगी या फिर नहीं होगी। अब आगे देखते हैं, आगे हमारे सामने टॉपिक क्या है, टॉपिक है क्लासिफिकेशन ऑफ industries, यानी कि industries को हम कैसे क्लासिफाई कर सकते हैं, किस प्रकार के industries होते हैं, सारी चीजें अब हमें पढ़नी है। अब यहां पर अगर हमें क्लासिफिकेशन ऑफ industries पढ़ना है, समझना है, तो यहां पर सबसे पहले आप अपने आसपास अगर आप देखिए तो आप देखिए कि भाई आपके आसपास बहुत सारी चीजें बनती हैं, वो किस किस प्रकार की हैं। मतलब जैसे कि यहां पर दिखाया गया आपकी किताब में ट्रांजिस्टर है, इलेक्ट्रिक बल्ब है, वेजिटेबल ऑयल है, सीमेंट है, ग्लासवेयर है, पेट्रोल है, मैचेस है, स्कूटर है, ऑटोमोबाइल, मेडिसिन और बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। तो जब आप देख रहे हैं कि आपके सामने प्रोडक्ट बहुत सारे हैं तो भैया इंडस्ट्री भी बहुत सारे होंगे ना, एक ही इंडस्ट्री में अलग-अलग चीजें तो बन नहीं सकती हैं। तो यहां पर हम क्या करते हैं कि जितने भी हमारे आसपास industries हैं, जो भी industries हमारे पृथ्वी पर मौजूद हैं, उनको कुछ आधार पर हम क्या करते हैं, क्लासिफाई करते हैं कि भाई ये जो इंडस्ट्री है ये डिफरेंट है, ये डिफरेंट है, ये डिफरेंट है। तो भाई हम क्या करते हैं, कुछ खास स्पेशल क्राइटेरिया लेते हैं और उसके आधार पर हम क्या करते हैं, डिफरेंशिएशन कर देते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ हमारे पास जो industries है उनकी, यानी कि क्लासिफिकेशन ऑफ industries हम कर देते हैं। और यहां पर हम क्या करते हैं, ताकि हम उनके manufacturing को बेटर तरीके से समझ सकें। मतलब हमारा गोल क्या है क्लासिफिकेशन का, कि हम समझ सके कि भैया देखो ये जो इंडस्ट्री है इसकी रिक्वायरमेंट क्या है, ये प्रोडक्शन क्या करती है, ये किस काम में आती है, किस काम में नहीं आती है, क्या करेगी क्या नहीं करेगी, सभी चीजों को समझने के लिए हम क्या करते हैं, क्लासिफिकेशन करते हैं। अब यहां पर जब हम क्लासिफिकेशन की बात करते हैं तो क्लासिफिकेशन हम कर कैसे सकते हैं industries का, उसके कई सारे आपके बेसिस यहां पर दिए गए हैं, उन बेसिस को हमें समझना है, जानना है।
सबसे पहले यहां पर आता है कि भैया रॉ मटेरियल के आधार पर हम क्या करते हैं, इंडस्ट्री का क्लासिफिकेशन करते हैं कि भाई जो इंडस्ट्री है उसको रॉ मटेरियल मिल कहां से रहा है, ये हमारा सबसे पहला क्लासिफिकेशन का बेसिस। अब इसके आधार पर हम दो प्रकार के इंडस्ट्री क्लासिफाई करते हैं। पहला इंडस्ट्री जो कि एग्रो बेस्ड है और दूसरा जो कि मिनरल बेस्ड है। एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री का मतलब मैंने पहले ही आपको समझाया है, पढ़ा दिया है कि वैसी इंडस्ट्री जो अपने रिक्वायरमेंट के लिए, अपने रॉ मटेरियल के लिए एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड करती है, वो एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री हो गई। जैसे कॉटन इंडस्ट्री जो हो गया, उसको कॉटन मिलता कहां से है? एग्रीकल्चर से मिलता है। वुलन इंडस्ट्री को कहां से वूल मिलता है? तो भाई आप सोचिएगा ये तो सर सीप से मिलता है, वो भी क्या एग्रीकल्चर का पार्ट है? जी हाँ, प्राइमरी सेक्टर का ही पार्ट है, ठीक है। Jute industry, silk industry, textile, rubber, sugar, tea, coffee, edible oil, ये सारे जो इंडस्ट्री है ना, इनमें जो रॉ मटेरियल यूज होता है वो हमें मिलता है कहां से? एग्रीकल्चर से। और दूसरा जो हमारा क्लासिफिकेशन है वो है मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री, यानी मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री, उसके रॉ मटेरियल क्या होते हैं? मिनरल्स होते हैं। वो हमें कहां से मिलते हैं? हमें मिनरल से मिलते हैं, जैसे रॉ जो ओर वगैरह होते हैं उनसे। आयरन और स्टील इंडस्ट्री, इसका जो रॉ मटेरियल होता है वो माइनिंग के द्वारा निकाला जाता है, जैसे आयरन ओर हो गया। सीमेंट का भी माइनिंग के जरिए, एल्यूमिनियम बॉक्साइट माइनिंग या फिर मशीन टूल्स, पेट्रोकेमिकल्स, ये सारे जो इंडस्ट्रीज हैं ये हमारे मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री हैं। जो पेट्रोकेमिकल्स हो गए, इसके लिए रॉ मटेरियल क्या हो गया? क्रूड ऑयल हो गया। ये कहां से निकलता है? माइनिंग के जरिए, या फिर जो आपका होता है सॉफ्ट माइनिंग, एक स्पेशल प्रकार का माइनिंग होता है जिसमें हम पृथ्वी के नीचे से क्या निकालते हैं? क्रूड ऑयल निकालते हैं, पेट्रोलियम प्रोडक्ट निकालते हैं, उसको प्रोसेस करके हम पेट्रोकेमिकल्स वगैरह बनाते हैं। ये एक प्रकार का क्लासिफिकेशन का रीजन है, या फिर हम कह सकते हैं क्लासिफिकेशन का बेसिस है। इसके बाद दूसरा जो क्लासिफिकेशन होता है वो हम करते हैं उसके मेन रोल के आधार पर, यानी कि भाई देखो हमारे पास बहुत सारे इंडस्ट्रीज हैं, बहुत सारे इंडस्ट्रीज जो हैं उसका मेन रोल क्या है? क्या वो एक आम आदमी के लिए सामान बनाता है या फिर किसी इंडस्ट्री में यूज होने के लिए सामान बनाता है? ये इस आधार पर हम इंडस्ट्री का क्लासिफिकेशन करते हैं। इसको भी देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहला है बेसिक और की इंडस्ट्रीज। इसका मतलब क्या हो गया? मतलब कि ये जो इंडस्ट्री है ये ऐसी चीजों को बनाती है जो कि रॉ मटेरियल के रूप में उसका प्रोडक्ट इस्तेमाल होगा किसी दूसरे चीज को बनाने के लिए। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल आप आयरन इंडस्ट्री कह सकते हैं। आयरन इंडस्ट्री क्या हो गया, उसने आयरन ओर को प्रोसेस करके आयरन बना दिया, तो क्या उस आयरन का आप कुछ इस्तेमाल कर सकते हैं? कुछ नहीं कर सकते हैं। आयरन आप लेकर आइएगा फैक्ट्री से, क्या कीजिएगा? कुछ नहीं कीजिएगा, आपके पास कोई यूज नहीं है जब तक कि आयरन को किसी और फॉर्म में कन्वर्ट ना कर दिया जाए जो जिसका कि आप इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आयरन का आपने रॉड बना दिया तो आप अपने घर बनाने में इस्तेमाल कर सकते हैं। आयरन को प्रोसेस करके हमने कहीं कोई रेलिंग बना दी, कोई और चीज बना दिया, या फिर हमने कोई बिल्डिंग बनाने में इस्तेमाल किया, तो आयरन को प्रोसेस करने के बाद हम क्या करते हैं, उसको इस्तेमाल करते हैं। समझ गए? बेसिक इंडस्ट्री वैसी इंडस्ट्री होती है कि जो कि चीजों का प्रोडक्शन करती है किसी और इंडस्ट्री में इस्तेमाल होने के लिए। जैसे आपने अगर स्टील का उत्पादन किया तो क्या आप स्टील के बड़े-बड़े टुकड़े को आप खुद से इस्तेमाल कर सकते हैं क्या? जी नहीं। लेकिन जब स्टील का यूज करके, उसको यूज करके कार बना दिया जाएगा तो आप कार का इस्तेमाल करते हैं। स्टील का यूज करके बाइक बना दिया जाएगा तो आप उसका इस्तेमाल करते हैं। यानी कि स्टील इंडस्ट्री क्या हो गया, एक तरीके का बेसिक और की इंडस्ट्री हो गया। ठीक है, ये क्लियर है। एल्युमिनियम, एल्युमिनियम का भी यही बात है कि भाई एल्युमिनियम को कुछ जब तक स्पेशल फॉर्म नहीं दिया जाएगा आप यूज नहीं कर सकते हैं। इसके बाद दूसरा टाइप क्या है, कंज्यूमर इंडस्ट्री। मतलब वैसी इंडस्ट्री जो कि किसी इंडस्ट्री के लिए चीज नहीं बनाती है, लेकिन उसके द्वारा बनाए गए चीजों को डायरेक्टली कोई आम आदमी खरीदता है। जैसे, जैसे कोई बाइक बनी, जो बाइक का फैक्ट्री है, बाइक का इंडस्ट्री है, वो जब बाइक बनाती है तो क्या उसको कौन खरीदता है? उसको एक आम आदमी खरीदता है। मैं खरीदता हूं, आप खरीदते हैं, कोई और खरीदता है। उसी तरीके से क्या हो गया, कार हो गया। उसी तरीके से बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, बहुत सारे चीजें हैं जो कि आम आदमी इस्तेमाल करता है। वैसी जो फैक्ट्रियां हो गई वो क्या हो गए, कंज्यूमर इंडस्ट्री के कैटेगरी के अंदर आ गए। मेन रोल के आधार पर भी आप क्या हो गए, समझ गए। इसके बाद क्या है, इसके बाद है भैया कैपिटल इन्वेस्टमेंट के आधार पर कि भाई इंडस्ट्री को बैठाने में कितना पैसा लगाया गया है इसके आधार पर। यानी कि अगर कुछ लोग हैं, जैसे मैं हूं या फिर आप हैं या फिर दो चार लोग मिलकर क्या करते हैं, एक छोटी सी फैक्ट्री लगाते हैं। उस छोटी सी फैक्ट्री में कुछ पैसा लगता है, 10 लाख रुपया लगता है, 20 लाख रुपया लगता है, और आप अपने घर में बगल में ही छोटा सा फैक्ट्री बैठा देते हैं। तो ये क्या हो गया, ये एक तरीके से स्मॉल स्केल इंडस्ट्री हो गया। जैसे कि बहुत सारे लोग अपने घरों में पोटैटो चिप्स बनाने का फैक्ट्री बनाकर बैठा देते हैं, या फिर मोमबत्ती बनाते हैं अपने घरों में। तो ये क्या हो गया, एक तरीके का स्मॉल स्केल इंडस्ट्री हो गया।
अब इसका लिमिट कितना है? लिमिट कई सारे हो सकते हैं। जैसे अगर हमेशा ये चेंज होते रहता है, फिलहाल में क्या है, फिलहाल में वन करोड़ है कि भाई एक करोड़ रुपया से कम अगर आप लगाते हैं तो वो क्या होगा, स्मॉल स्केल इंडस्ट्री आएगी। अब स्मॉल स्केल के बाद जो दूसरा इसका है वो है large scale. Large scale, large scale का सिंपल है कि भैया एक करोड़ से ऊपर लगाकर आप कोई भी फैक्ट्री खोल रहे हैं वो क्या हो गया, लार्ज स्केल इंडस्ट्री हो गया। जैसे कोई भी टाटा का कार फैक्ट्री हो गया या फिर आयरन का फैक्ट्री हो गया, किसी भी तरीके का फैक्ट्री है वो क्या है, लार्ज स्केल इंडस्ट्री है। सिंपल सी बात। अब आगे बढ़ते हैं ओनरशिप के आधार पर इंडस्ट्री का क्लासिफिकेशन कि भैया इंडस्ट्री का मालिक कौन है, आप मालिक हैं या फिर सरकार मालिक है या फिर टाटा मालिक है या फिर अंबानी मालिक है या फिर आपका गांव पूरा मिलके मालिक है, कौन मालिक है, इसके आधार पर भी हम इंडस्ट्री का क्लासिफिकेशन करते हैं। और ये क्या हो गया, on the basis of ownership. यहां पर सबसे पहले क्या आ गया, पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्री। अब ये पब्लिक सेक्टर का मतलब क्या है, मतलब कि भैया सिंपल जो सरकार है ना, सरकार मालिक है इंडस्ट्री की, ये हो गया। ये ओन की जाती है और चलाई जाती है सरकारी संस्थाओं के द्वारा, गवर्नमेंट एजेंसी के द्वारा। भेल, सेल, ये सारे एग्जाम्पल हैं। कोल इंडिया हो गया, बीएसएनएल हो गया, ये क्या हो गए, ये सारे पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज हैं। ठीक है, आगे क्या है, आगे है private sector industries. Private sector industries का मतलब, मतलब कि इसका मालिक सरकार नहीं होगी, आप हो सकते हैं, मैं हो सकता हूं, या फिर मेरे कुछ दोस्त लोग मिलकर हो सकते हैं, और ये सभी लोग इंडस्ट्री को चला रहे हैं और मालिक हैं, तो ये क्या हो गया, प्राइवेट इंडस्ट्री। यानी कि owned by owned and operated by individuals और a group of individuals. TISCO, Bajaj, Dabur, ये सारे क्या हो गए, प्राइवेट सेक्टर के इंडस्ट्री हो गए। इसके बाद है ज्वाइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज। अब ये ज्वाइंट सेक्टर इंडस्ट्रीज क्या होते हैं, सिंपल सा बात है भैया कि सरकार और कोई कंपनी या फिर लोगों का ग्रुप मिलकर अगर मालिक है, मतलब सरकार भी मालिक है और लोग भी मालिक हैं, कुछ मैं या फिर आप या फिर कोई और लोग, तो ये क्या हो गए, ज्वाइंट सेक्टर में आ गए। ज्वाइंट सेक्टर समझ गए कि सरकार यानी स्टेट मतलब सरकार और साथ में इंडिविजुअल्स और अ ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल, ये क्या हो गए, ज्वाइंट सेक्टर के एग्जाम्पल हो गए। इसका एग्जाम्पल क्या है, oil India limited. Oil India limited क्या है, एक तरीके से हम कह सकते हैं कि ये क्या है, इंडिया का ज्वाइंट सेक्टर इंडस्ट्री है, क्योंकि इसमें कुछ हिस्सेदारी सरकार की भी है और कुछ आम नागरिकों की भी है, आम लोगों की भी है, और ये एक तरीके से क्या हो गया, ज्वाइंट सेक्टर इंडस्ट्री का एग्जाम्पल हो गया। इसके बाद है कोऑपरेटिव सेक्टर का इंडस्ट्री। ये क्या होते हैं, ये एक तरीके से ऐसा इंडस्ट्री होता है जिसमें वहां पर काम करने वाले जो लोग हैं, जो प्रोड्यूसर्स हैं और सप्लायर्स हैं, रॉ मटेरियल जो सप्लाई करते हैं, ये सभी लोग मिलकर मालिक हैं। मतलब, मतलब क्या हो गया भैया, इसका एग्जाम्पल सबसे अच्छा क्या है, सबसे अच्छा है अमूल।
अमूल जो कंपनी है वो क्या है, एक तरीके का कोऑपरेटिव कंपनी है। मतलब इसमें जितने भी लोग हैं, जितने भी किसान हैं, जितने भी सैंतीस लाख किसान हैं जो कि इसको दूध सप्लाई करते हैं और भी चीजें सप्लाई करते हैं, ये सभी लोग क्या हैं, अमूल के मालिक हैं। इसी तरीके की चीज होती है कि जितने लोग काम करेंगे कंपनी में वो सभी इस वो सभी कंपनी के मालिक होंगे और वो सब प्रॉफिट को आपस में शेयर करेंगे। ये एक तरीके से कोऑपरेटिव सेक्टर होता है, ठीक है। अब यहां पर आगे बताया गया है महाराष्ट्र में जो शुगर इंडस्ट्री है या फिर केरल में कॉयर इंडस्ट्री है, ये सारी आपको एग्जाम्पल हैं इसके। तो आप समझ गए ओनरशिप के आधार पर क्लासिफिकेशन। इसके बाद क्या है, bulk and weight of raw material and finished good, यानी कि जो हम चीजें बना रहे हैं क्या वो हल्का है, भारी है, कितना भारी है, इसके आधार पर क्लासिफिकेशन। इसके आधार पर दो इंडस्ट्रीज बन जाएंगे, हेवी इंडस्ट्री और लाइट इंडस्ट्री। हेवी इंडस्ट्री मतलब रॉ मटेरियल भी भारी है और प्रोडक्ट भी भारी है, मतलब आयरन और इसकी स्टील इंडस्ट्री, भाई आयरन और स्टील भारी तो होता है, वेट बल्क ज्यादा होता है, ये आपको पता है। लाइट स्केल इंडस्ट्री जहां पर रॉ मटेरियल हल्का होता है और हल्के प्रोडक्ट बनते हैं, ये आपका जैसे इलेक्ट्रॉनिक गुड, जो आपका इलेक्ट्रिक बल्ब हो गया, इलेक्ट्रिक फैन हो गया, इलेक्ट्रिक माउस, कीबोर्ड, ये सारे क्या हो गए, लाइट स्केल इंडस्ट्री हो गए, ठीक है, ये आप समझ गए। यहां पर अगर चीजें आप समझ गए तो आगे हम पढ़ने वाले हैं अब नए सेक्शन को। यहां पर हम कुछ खास इंडस्ट्रीज को अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। इसमें क्या होगा, सबसे पहले हमारा एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री आएगा, मतलब कि एग्रीकल्चर के ऊपर बेस्ड जो कुछ इंडस्ट्रीज है उनके बारे में हमें ज्यादा समझना है, ज्यादा अच्छी तरीके से पढ़ना है। इसमें एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री को तो ये हम पहले ही समझ चुके हैं कि वैसी इंडस्ट्री जो कि एग्रीकल्चर के ऊपर बेस्ड है अपने रॉ मटेरियल के लिए। Example cotton, jute, silk, woollen textile, sugar, edible oil, ये सारे आ जाते हैं किसमें, एग्रीकल्चर रॉ मटेरियल, एग्रीकल्चर से इनको रॉ मटेरियल मिलता है, ये क्या हो गया, एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री में आ गए। यहां पर आपके सामने क्या है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री को हम सबसे पहले समझने वाले हैं एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री में। तो टेक्सटाइल इंडस्ट्री मतलब कि जो आपका कपड़ों का जो इंडस्ट्री है, जो कि आप कपड़े पहनते हो उसकी बात हो रही है सिंपली कि कपड़े पहनते जो हैं वो कपड़े का manufacturing क्या हो गया, वो आपका किया जाता है टेक्सटाइल इंडस्ट्री के द्वारा। अब कपड़े कई प्रकार के हो सकते हैं, उसमें कई सारे स्टेप्स होते हैं जिसको प्रोसेस करके फिर क्या बनता है, फाइनल गुड यानी कि कपड़ा बनता है। अब यहां पर देखें जरा सा टेक्सटाइल इंडस्ट्री को समझ लेते हैं। तो भैया जो टेक्सटाइल इंडस्ट्री है वो इंडिया में एक बहुत ही यूनिक पोजीशन है, काफी एक तरीके से इंपॉर्टेंट है। कैसे इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन में इसका कंट्रीब्यूशन काफी अच्छा है, बहुत ज्यादा है। इंडिया में इंप्लॉयमेंट ये बहुत ज्यादा जनरेट करता है और साथ में फॉरेन एक्सचेंज भी हमें अर्न करके देता है। फॉरेन एक्सचेंज कैसे अर्न करके देता है और ये क्यों इंपॉर्टेंट है, ये हमने शुरू में ही समझ लिया है, ठीक है।
इंडिया में ये एकमात्र ऐसी इंडस्ट्री है जो कि सेल्फ रिलायंट है और कंप्लीट है वैल्यू चेन में, यानी कि रॉ मटेरियल से ले तक लेकर हाईएस्ट वैल्यू जो है वो इंडिया में ही बनता है। मतलब, मतलब क्या हुआ? मतलब हुआ कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जो भी काम होता है वो 100% इंडिया में हो सकता है। मतलब यहां पर जरा सा एक चार्ट हम जरा सा देखते हैं। यहां पर चार्ट क्या है? यहां पर आपको दिखाया गया है कि टेक्सटाइल इंडस्ट्री में जो फाइनल प्रोडक्ट बनता है वो कितने सारे स्टेप्स से होकर गुजरता है और सारे स्टेप्स इंडिया में हो सकते हैं। यानी कि आपको क्या मिला? सबसे पहले रॉ फाइबर है, फाइबर का प्रोडक्शन हुआ, रॉ फाइबर बना, रॉ फाइबर का जनरेशन हुआ, वो कहां हुआ? इंडिया में हुआ। फिर इसको स्पिन करके स्पिनिंग प्रोसेस के जरिए यार्न बनाया गया, ये भी कहां हुआ? इंडिया में हुआ। फिर निटिंग हुआ, विविंग हुआ, इसके जरिए फैब्रिक बनाया गया, फैब्रिक भी कहां बना? इंडिया में बना। फिर इसके बाद इसका कलरिंग हुआ, डाइंग हुआ, फिनिशिंग किया गया। इसके बाद गारमेंट का manufacturing, कपड़े को सिला गया, सारी चीजें करके क्या की गई? फाइनल गारमेंट बना। ये सारी चीजें कहां हुई? इंडिया में हुई। मतलब सबसे पहले रॉ फाइबर यानी कि रेशा लिया गया, रेशा को स्पिन करके धागा बनाया गया, धागा से फिर कपड़ा तैयार किया गया, कपड़ा को कलर किया गया, फिनिशिंग किया गया, फिर उसको गारमेंट manufacturing यानी सिलाई वगैरह किया गया और फाइनल कपड़ा तैयार हुआ। पूरा प्रोसेस इंडिया में हुआ। लेकिन जब आप दूसरे सेक्टर को देखते हैं तो बहुत कम ही ऐसे सेक्टर हैं जहां पर पूरा कंप्लीट स्टेप आपका इंडिया में होता है। समझ गए? जैसे कंप्यूटर की बात कर लें, कंप्यूटर का यार कुछ भी पार्ट जो है ना वो इंडिया में नहीं बनता है। कुछ पार्ट बनते भी हैं तो उसका बहुत ज्यादा योगदान नहीं है, बहुत सारी चीजें विदेशों से आती हैं। जैसे, जैसे आप अगर कंप्यूटर में देखें तो मॉनिटर इंडिया में प्रोडक्शन नहीं होता, प्रोसेसर इंडिया में प्रोडक्शन नहीं होता, कीबोर्ड नहीं होता, माउस नहीं होता, बहुत सारी चीजें क्या होती हैं विदेशों से होती हैं। तो टेक्सटाइल एक खास हमारा इंडस्ट्री है जो कि कंप्लीटली इंडिया में प्रोडक्शन होता है। इसमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कॉटन टेक्सटाइल के बारे में। कॉटन टेक्सटाइल को जरा सा देख लेते हैं। देखिए कॉटन टेक्सटाइल जो है, कॉटन का जो प्रोडक्शन है, कॉटन के कपड़ों का जो प्रोडक्शन है, ये इंडिया में हजारों सालों से किया जा रहा है, हजारों सालों से इंडिया में हो रहा है। लेकिन हजारों साल पहले जो इंडिया में प्रोसेस था कॉटन प्रोडक्शन का, कपड़ों के प्रोडक्शन का, ये हैंड स्पिनिंग के द्वारा किया जाता था, यानी कि हाथ से चरखा घुमाकर उस तरीके से कॉटन टेक्सटाइल बनाया जाता था। और हैंडलूम चलाकर वीविंग टेक्निक्स होते थे, यानी हाथ से करघा चलाकर क्या किया जाता था, वीविंग किया जाता था, यानी बुनाई की जाती थी, ठीक है। लेकिन एटीन सेंचुरी के बाद क्या हुआ, पावर लूम्स आ गए और पावर लूम्स से कपड़ों का प्रोडक्शन होने लगा। तो इससे क्या हुआ कि हमारा जो ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज थे, जो कि पुराने जमाने में लोग अपने घरों में काम करके धागों का और कपड़ों का प्रोडक्शन करते थे, वो उसको बहुत सेटबैक लगा। और हमारा देश का जो पुराना पूरा व्यवस्था था, जहां पर बहुत बड़ी संख्या में लोग आर्टिसंस थे, लोग थे जो कि इन सारी चीजों में इन्वॉल्व थे, उनकी रोजी रोटी चली गई और उनकी व्यवस्था खराब हो गई। क्यों?
क्योंकि शुरुआत में जो पावर लूम्स थे वो आए थे कहां पर, इंग्लैंड में आए थे और वहां पर मिल में बनाए जाते थे क्लॉथ, और ये बहुत सस्ते होते थे। और इंडिया में जो लोगों के द्वारा हाथ से करघा चलाकर ये सारी प्रोसेस करके घरों में कपड़े बनाए जाते थे, ये काफी महंगे होते थे। इनको आज भी आप सुन, आपने सुना होगा, आपने क्या सुना होगा, खादी। खादी जो है ना वो वही चीज है जो कि पुराने जमाने में लोगों द्वारा बनाई जाती थी। अब यहां पर और भी चीजें बताई गई हैं कि देखिए जो फर्स्ट सक्सेसफुल टेक्सटाइल मिल था इंडिया में वो बना था अठारह सौ चौवन में, और जो दो वर्ल्ड वार लड़े जा रहे थे यूरोप में उसमें इंडिया में भी काफी जरूरत थी, क्योंकि यूके का कॉलोनी था इंडिया, ब्रिटेन का कॉलोनी था, तो इंडिया से भी बहुत सारी चीजें सप्लाई की गई थी और बहुत सारे तरीके से इंडस्ट्री डेवलप हुए थे क्योंकि इंडिया से बहुत ज्यादा रिक्वायरमेंट थी। ठीक है, अब आगे देखते हैं, आगे यहां पर कहा जा रहा है कि भाई शुरुआत के सालों में क्या था कि जो कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री था वो आपका महाराष्ट्र, गुजरात ये रीजन में आपका एक तरीके से बसा हुआ था। क्यों? क्योंकि यहां पर बहुत सारी सुविधाएं अवेलेबल थी। क्या सुविधाएं? रॉ कॉटन था, मार्केट था, ट्रांसपोर्ट था, पोर्ट फैसिलिटी था, लेबर था, क्लाइमेट अच्छा था। इन सभी चीजों की वजह से इस रीजन में क्या हुआ था, इस इंडस्ट्री का बहुत ज्यादा ग्रोथ हुआ था। और साथ में क्योंकि इस इंडस्ट्री का एग्रीकल्चर के साथ बहुत क्लोज लिंक है। कैसे लिंक है भैया? तो कॉटन का प्रोडक्शन जहां होगा, कॉटन कैसे प्रोडक्शन होता है? खेती करके, एग्रीकल्चर करके कॉटन का प्रोडक्शन होता है। एग्रीकल्चर होगा, कॉटन प्रोड्यूस होगा, तब ना ये इंडस्ट्री में कुछ काम होगा। तो इस वजह से क्या है कि भाई ये इंडस्ट्री एग्रीकल्चर के साथ जुड़ी हुई है, तो एग्रीकल्चर यानी कि किसानों को भी बहुत मदद मिलती है इस इंडस्ट्री से। साथ में बहुत बड़ी संख्या में, लाखों की संख्या में लोगों को ये जॉब प्रोवाइड करता है, जैसे किसान हो गए, कॉटन बॉल प्रकर्स हो गए। यानी कि जब खेती हो जाती है तो खेती के बाद जो आपका कॉटन का जो फसल उगता है उसमें से कॉटन बॉल को निकाला जाता है, तो उसकी बात यहां पर की जा रही है। और साथ में गिनिंग, स्पिनिंग, वीविंग, इन सभी में जो लोग इन्वॉल्व हैं उनको भी जॉब प्रोवाइड होता है, काम मिलता है। और भी तरीके से बहुत सारे लोगों को यहाँ पर क्या होता है, काम मोबाइल, जैसे कि डाइंग, डिजाइनिंग, पैकिंग, टेलरिंग, बहुत सारे स्टेप्स पर हजारों लाखों की संख्या में लोगों को जॉब मिलता है। और ये जो इंडस्ट्री है ये एक तरीके से बहुत सारे दूसरे इंडस्ट्रीज को भी मदद करती है जहां से इनके, इनका डिमांड जनरेट होता है। मतलब, मतलब कॉटन इंडस्ट्री चल रही है, टेक्सटाइल इंडस्ट्री चल रहा है, तो भैया कपड़ा को रंगने के लिए रंग भी तो चाहिए, वो कहां से आएगा? वो भी तो किसी इंडस्ट्री में बनेगा ना, उसको कुछ मटेरियल्स चाहिए, जैसे मशीन्स चाहिए या फिर पैकिंग के लिए मटेरियल्स चाहिए, तो वो कहां से मिलेंगे? वो दूसरे इंडस्ट्री से मिलेंगे ना। तो ये इंडस्ट्री दूसरे इंडस्ट्रीज को भी सपोर्ट करती है। क्योंकि देखिए यहां पर हमने क्या देखा कि महाराष्ट्र, गुजरात, में शुरुआत में काफी एक तरीके से कंसंट्रेशन था। आज भी अगर आप देखिए तो जो स्पिनिंग का काम होता है, स्पिनिंग का काम तमिलनाडु, गुजरात, महाराष्ट्र में ही आपका मेनली होता है, वहीं पर आपका सेंट्रलाइज्ड है। लेकिन जब आप वीविंग की बात करते हैं, बुनाई की बात करते हैं, तो ये इंडिया में काफी डिसेंट्रलाइज्ड है और बहुत तरीके के बहुत अलग-अलग रीजन्स में क्या होता है, लोग ये काम करते हैं, वीविंग का काम करते हैं, जहां पर आपको ट्रेडिशनल स्किल मिल जाएंगे। मतलब कि आपको अलग-अलग रीजन, अलग-अलग रीजन, अलग-अलग इलाके का अलग-अलग आपको वीविंग का काम मिलेगा। जैसे बनारसी साड़ी, तो भाई बनारस में उत्पादन होता है, उसी तरीके से मसूरी का या फिर और भी जगहों के स्पेशल आपको स्पेशल टेक्निक होता है कपड़ा बनाने का, तो ये काफी डिसेंट्रलाइज्ड है, ठीक है। अब यहां पर आगे कहा जाता है कि भाई देखिए स्पिनिंग की जब बात होती है तो इंडिया वर्ल्ड क्लास है स्पिनिंग में, मतलब कि स्पिनिंग में जो प्रोडक्शन होता है, जो हम स्पिन करके प्रोडक्शन करते हैं, वो हमारा वर्ल्ड क्लास का है। लेकिन जब बारी आती है फैब्रिक बनाने की, तो हमारा फैब्रिक जो होता है ना, वो एक तरीके से हमारा उतना अच्छी क्वालिटी का नहीं होता, बल्कि लो क्वालिटी का होता है। और हमारे देश में जो यार्न बनता है, यानी स्पिनिंग करके जो धागा यार्न बनाया जाता है, वो बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है। अगर हम उस लेवल का फैब्रिक बनाने लगे तो हमको पूरी वर्ल्ड पर डोमिनेट करने से कोई नहीं रोकने पाएगा। और वीविंग होता कहाँ है? वीविंग होता है हैंडलूम से, पावर लूम से, मिल्स में, ठीक है। तो यही सारी चीजें यहां पर बताई गई। यहां पर एक और चीज की भाई देखिए, जो हाथ से करघा चलाकर खादी बनाया जाता है, उससे भी बहुत सारे हजारों की संख्या में लोगों को जॉब मिलता है। आगे बताया गया कि भाई इंडिया एक्सपोर्ट करता है यार्न जापान को, दूसरे देशों को, जैसे कि यूएसए, यूके, रशिया, फ्रांस, इन सभी देशों को क्या करता है इंडिया यार्न एक्सपोर्ट करता है, ठीक है। अब यहां पर वर्ल्ड कॉटन यार्न के मामले में हमारा बहुत बड़ा शेयर है पूरे वर्ल्ड में। लेकिन जब हम बात करते हैं जब हम बात करते हैं वीविंग, निटिंग, प्रोसेसिंग यूनिट की, वो एक तरीके से इंडिया में उतना अच्छा नहीं है और हमारे खुद के जो अच्छी क्वालिटी के यार्न है उसका भी इस्तेमाल नहीं किया जा सकता है, ठीक है। कुछ लार्ज और अच्छे एक तरीके से फैक्ट्रीज हैं इंडिया में, लेकिन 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 क्या भैया, लेकिन जो प्रोडक्शन है वो फ्रेगमेंट है स्मॉल यूनिट्स में। यही तरीके से कि भाई हमारा जो एक तरीके से फैब्रिक मार्केट है, फैब्रिक प्रोडक्शन है, वो उतना अच्छा नहीं है, यार्न प्रोडक्शन बहुत अच्छा है और उतना हमको ग्रो करने की जरूरत है कि हम अपने यार्न के लेवल का भी प्रोडक्शन कर सकें, उतनी अच्छी क्वालिटी का प्रोडक्शन कर सकें, ठीक है। आगे बढ़ें। आगे यहाँ पर although we have made significant in the production of good quality long staple cotton, we need to import the need to power supply. मतलब यहाँ पर दुख बताया गया कि भाई क्या प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है कि देखिए हम लोग अच्छी क्वालिटी का कॉटन तो उगाने लगे हैं, लेकिन इंपोर्ट करने की अभी भी जरूरत है। भारत में पावर सप्लाई अच्छी तरह नहीं मिलती है, मशीन जो यूज होता है वो भी अच्छी क्वालिटी का नहीं है, उसको अपग्रेड करने की जरूरत है। वीविंग और प्रोसेसिंग सेक्टर जो है वो उसको ज़्यादा बेहतर करने की ज़रूरत है। और हमारे देश में प्रॉब्लम ये भी है कि लेबर का आउटपुट बहुत कम है, मतलब कि जितने लोग काम करके जितना उत्पादन होना चाहिए था उत्पाद तो उतना उत्पादन नहीं होता है।
सिंथेटिक फाइबर से हमें बहुत ज्यादा कंपटीशन मिलता है। तो एक तरीके से यहां पर आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि भाई टेक्सटाइल इंडस्ट्री के सामने या फिर कॉटन इंडस्ट्री के सामने क्या चैलेंजेस हैं, तो आप यहां से पॉइंट्स उठाकर आसानी से आंसर कर सकते हैं। ठीक है, यहां पर आगे देखते हैं, आगे क्या है भैया, जूट टेक्सटाइल। जूट क्या होता है आपको पता है, जूट को हम सिल्क फाइबर भी कहते हैं और भी तरीके से जूट टेक्सटाइल बहुत इस्तेमाल होता है। जो आप आपके अनाजों के बोरे आपने देखे होंगे वो जूट के बने हुए होते हैं। India is the largest producer of raw jute and jute goods and stands at second place at as an exporter after Bangladesh. यानी जूट के मामले में इंडिया जो है वो सबसे नंबर वन पर है रॉ जूट का प्रोडक्शन में, जूट के प्रोडक्ट्स बनाने में, या फिर एक्सपोर्टर के मामले में सेकेंड नंबर पर बांग्लादेश के बाद में। एक्सपोर्टर के मामले में सेकेंड, लेकिन प्रोडक्शन के मामले में नंबर वन। और ज्यादातर जो मिल्स हैं इंडिया में वो कहाँ लोकेट, लोकेटेड हैं, वेस्ट बंगाल में लोकेटेड है, mainly along the banks of Hooghly river in a narrow belt. एक खास इलाके में हुगली नदी के किनारे ज्यादातर आपके, जो आपके मिल्स हैं वो लोकेटेड है। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि देखिए यहां पर आगे क्या कहा जा रहा है कि भाई factories, fact, sorry, factors, factors responsible for their location in Hooghly basin are proximity of jute producing areas, inexpensive water transport, supported by good network of railways, roadways and waterways to facilitate movement of raw material to the mills, abundant water for processing raw jute, cheap labor from West Bengal and adjoining states of Bihar, Odisha and Uttar Pradesh, Kolkata as a large urban center providing banking, insurance, port and facilities for jute export. भाई यहां पर आपको समझ में आ गया होगा कि यहां से क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है। नहीं समझ में आया तो यहां पर आपको मैं बता देता हूं कि भैया देखो, वेस्ट बंगाल में हुगली नदी के किनारे जूट इंडस्ट्री है। तो जूट इंडस्ट्री इस रीजन में क्यों है, क्या रीजन है कि इंडिया में जूट इंडस्ट्री वेस्ट बंगाल के इस रीजन में बहुत ज्यादा डेवलपमेंट हुआ? तो यहां से आप आसानी से पॉइंट उठाकर आंसर कर सकते हैं। यही इसी लाइन को, इसी पूरे पैराग्राफ को अगर आप पॉइंट्स करके लिख देना, आसानी से आपको मार्क्स मिल जाएंगे। समझ गए? यहां से क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है और आगे भी आपसे पूछा जाएगा। समझ गए? तो यहां पर आगे कुछ और पॉइंट है, ये जरा सा देख लेते हैं कि भैया देखो, जो पहला जूट मिल था सेटअप किया गया था कोलकाता में 1855 में रिशरा ने। आप जब 1947 में पार्टीशन हुआ तो जूट मिल्स जो थे वो, अब जूट मिल्स थे, ये पॉइंट आपको समझाने के लिए ना थोड़ा सा मैप आपको दिखाना पड़ेगा।
मैप जरा सा देख लेते हैं। अब मैप में यहां पर देखिए, मैप में जब आप हुगली रिवर को देखिएगा या फिर पूरे इस रीजन को देखिएगा तो यहां पर बंगाल पूरा ऐसा हुआ करता था, एक में हुआ करता था। तो यहां पर पूरा इस तरीके से रिवर बहता था और यहां पर इसी के आसपास पूरा इंडस्ट्रीज थे। लेकिन जब पार्टीशन हुआ तो ज्यादातर जो जूट मिल थे जिसमें कि जूट का प्रोसेसिंग होता था वो इंडिया के साइड आ गया, इंडिया के साइड आ गया। लेकिन जो जूट प्रोड्यूसिंग एरियाज थे वो बांग्लादेश में ज्यादातर चले गए। तो इस तरीके से पार्टीशन की वजह से जूट इंडस्ट्री जो था वो फ्रेगमेंटेड हो गया हम कह सकते हैं, वो टूट गया हम कह सकते हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या है, यहां पर तो हम समझ गए कि फैक्टर्स वगैरह हो गए। अब यहां पर आगे देखते हैं, आगे यहां पर क्या है कि भाई जो चैलेंजेस हैं जूट इंडस्ट्री के सामने वो क्या है, ये भी आपके सामने क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई जूट इंडस्ट्री के सामने क्या चैलेंजेस हैं। इस पारा से आप आंसर कर सकते हैं, इस पारा को पढ़ लीजिए, इस पारा को देख लीजिए। यहां पर क्या है कि भाई देखिए जो हमारा जूट, अ, सेक्टर है, जूट इंडस्ट्री है इंडिया में, यहां पर इसको स्टिफ कंपटीशन मिल रहा है इंटरनेशनल मार्केट से, या फिर हम कह सकते हैं सिंथेटिक सब्स्टिट्यूट से, मतलब कि सिंथेटिक जूट का सब्स्टिट्यूट आ चुका है। उसी तरीके से Bangladesh, Brazil, Philippines, Egypt, Thailand, यहां से भी कंपटीशन मिल रहा है, ये देश भी बहुत ज्यादा जूट प्रोड्यूस कर रहे हैं। लेकिन हमारे देश में जो इंटरनल डिमांड है वो काफी इंक्रीज कर रहा है, क्योंकि गवर्नमेंट पॉलिसी ये है कि जूट पैकेजिंग बहुत ही जरूरी है, मतलब कि जूट पैकेजिंग अनाजों में जूट पैकेजिंग ही आपको करनी है, और साथ में डिमांड को बढ़ाने के लिए प्रोडक्ट को बढ़ाने की भी जरूरत है। मेन मार्केट क्या है? मेन मार्केट है USA, Canada, Ghana, Saudi Arabia, UK, Australia, ये सारे देश। और साथ में पूरे वर्ल्ड में ये डिमांड है कि हम लोग क्या करें, ग्लोबल कंसर्न है कि भाई हम लोगों को एनवायरनमेंट फ्रेंडली बनाना है, हम लोग को एनवायरनमेंट फ्रेंडली पूरा माहौल रखना है, उससे भी हमें काफी बूस्ट मिल सकता है। कैसे बूस्ट मिल सकता है कि भाई जूट जो है ना वो एक तरीके से नेचुरल प्रोडक्ट है, प्लास्टिक वगैरह सिंथेटिक है, तो जूट का प्रोडक्शन ज्यादा होगा, मतलब डिमांड ज्यादा होगा। क्यों? क्योंकि नेचुरल प्रोडक्शन, नेचुरल चीजों की ओर हमें आगे बढ़ना है। आगे हमारे सामने क्या है? आगे हमारे सामने है शुगर इंडस्ट्री। अब शुगर इंडस्ट्री में हम क्या देखने वाले हैं? अब यहां पर शुगर इंडस्ट्री में कहा जा रहा है कि जो इंडिया है वो स्टैंड करता है सेकेंड नंबर पर वर्ल्ड प्रोड्यूसर में शुगर के मामले में, लेकिन फर्स्ट प्लेस पर आता है गुड़ और खंडसारी के प्रोडक्शन में। गुड़ और खंडसारी क्या होता है आपने, आपको पता होगा, नहीं पता तो बता देता हूं कि शुगर केन से तुरंत ही क्या बनाया जाता है, गुड़ बनाया जाता है। ठीक है, तो रॉ मटेरियल होता है इस इंडस्ट्री का, ये बल्कि होता है और साथ में जब इसको हॉलेज किया जाता है, मतलब एक जगह से दूसरे जगह कैरी किया जाता है ना, तो इसका जो सुक्रोज कंटेंट है ये रिड्यूस कर जाता है। मतलब सर, मतलब क्या हुआ? मतलब सिंपल है भैया, शुगर केन में क्या है? शुगर है, उसी को तो हम लोग निकालते हैं जिससे चीनी बनाते हैं, गुड़ बनाते हैं, खंडसारी बनाते हैं। तो क्या होता है, इसका जो रॉ मटेरियल है वो तो पहला बात बहुत भारी होता है, और साथ में इसका जो सुक्रोज कंटेंट है, मतलब कितना शुगर कंटेंट है उसमें, वो घट जाता है अगर इसको हम एक जगह से दूसरे जगह बहुत ज़्यादा कैरी करें, बहुत दिनों तक रखें, बहुत जल्दी इसका यूज ना करें। तो यहाँ पर यही बात कहा जा रहा है। और साथ में यहाँ कहा जा रहा है कि जो मिल्स हैं वो यूपी में लोकेटेड हैं, बिहार, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, गुजरात, पंजाब, हरियाणा, मध्य प्रदेश, बहुत सारे राज्यों में लोकेटेड हैं। 60% जो मिल्स हैं पूरे इंडिया के वो यूपी और बिहार में लोकेटेड हैं। और ये जो इंडस्ट्री है ये एक तरीके से सीजनल है, तो इस वजह से ये एक तरीके से कोऑपरेटिव सेक्टर इसमें बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है। मतलब कोऑपरेटिव सेक्टर के लिए बहुत ही अच्छा ये सेक्टर है और कोऑपरेटिव सेक्टर जो है इसमें काफी ज्यादा इन्वॉल्व है, ठीक है। महाराष्ट्र में जैसे हमने एग्जांपल देखा था। अब यहां पर आपसे पूछा जा रहा है can you explain why this is so, ऐसा क्यों है कोऑपरेटिव सेक्टर इसमें इन्वॉल्व इतना ज्यादा क्यों है, ये जरा समझाना है आपको, ठीक है। In recent years, there is a tendency for the mills to shift and concentrate in the southern and western state, especially in Maharashtra. हाल के दिनों में यह देखा गया है कि जो मिल्स हैं वो सदर्न स्टेट में मूव कर रहे हैं और खासकर महाराष्ट्र में मूव कर रहे हैं, क्योंकि यहां पर जो केन प्रोड्यूस किया जाता है, शुगर केन प्रोड्यूस किया जाता है, उसमें सुक्रोज कंटेंट हाई होता है, मतलब उसमें जो शुगर होता है उसका कंटेंट हाई होता है, और साथ में जो कोऑपरेटिव हैं वो इस इलाके में ज्यादा सक्सेसफुल भी हैं, इस वजह से, ठीक है। आगे देखते हैं आगे क्या है। आगे यहां पर है कि जो ज्यादातर चैलेंजेस हैं, मेजर चैलेंजेस है, बड़े-बड़े चैलेंजेस हैं इस सीजनल इंडस्ट्री के बारे में, वो है सबसे पहला तो ये सीजनल है, ये सबसे बड़ा चैलेंज है। दूसरा क्या है, इसमें प्रोडक्शन का जो तरीका अपनाया जाता है वो काफी पुराना है, काफी इनएफिशिएंट है, यहाँ पर ट्रांसपोर्ट में काफी डिले होता है, फैक्ट्रीज तक केन पहुंचने में बहुत टाइम मिलता है और बैगेज का यूज मैक्सिमाइज करने की जरूरत है। यानी कि चैलेंजेस अगर शुगर केन इंडस्ट्री के बारे में पूछे तो यहाँ से पॉइंट्स उठा लीजिए, कहीं और आपको नेट वगैरह या फिर इस पैराग्राफ को पढ़ने में मिल रहा है तो उठा लीजिए, आप आसा-, आसानी से आंसर करने पाइएगा। अगला हमारे सामने क्या आ जाता है, अगला आ जाता है mineral based industry. Mineral based industry को अब हम पढ़ने वाले हैं। अब यहां पर कहा जा रहा है कि industry that use minerals and metals as raw material are called mineral based industries, यानी कि वैसे इंडस्ट्रीज जो कि मिनरल्स और मेटल्स का इस्तेमाल करते हैं अपने रॉ मटेरियल के रूप में, वो क्या हो गए, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज हो गए। अब यहां पर कह रहा है can you name some industries that will fall in this category, तो जरा आप भी तो नाम कर लिख के बताइए, तो वीडियो को पॉज कीजिए और तुरंत नाम लिख के बताइए कि कौन सी इंडस्ट्रीज हैं जो कि खासकर मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री की कैटेगरी में आएंगे।
आगे क्या है, सबसे पहला आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री आ जाता है हमारे सामने, आयरन एंड स्टील इंडस्ट्री। तो अगर हम आयरन और स्टील इंडस्ट्री की बात करें तो आयरन और स्टील को तो आप सभी देखे होंगे, आप सभी जानते हैं क्या होता है, कहाँ इस्तेमाल होता है। नहीं जानते हैं तो मैं बेसिक बता देता हूं कि देखिए आयरन और स्टील इंडस्ट्री जो है, यानी आयरन और स्टील, वो एक तरीके से हर जगह इस्तेमाल होता है। चाहे आप घर बना रहे हैं तो भी इस्तेमाल होगा, चाहे आप कोई फैक्ट्री बना रहे हैं तो भी इस्तेमाल होगा, चाहे आप दूसरा चीज प्रोडक्शन करने के लिए फैक्ट्री या फिर इंडस्ट्री कुछ भी लगा रहे हैं, आपको आयरन और स्टील इंडस्ट्री की जरूरत होती है, यानी कि आयरन और स्टील आपको चाहिए ही। तो इस वजह से जो ये आयरन और स्टील इंडस्ट्री होता है, ये एक प्रकार का बेसिक इंडस्ट्री हो जाता है। बेसिक इंडस्ट्री कहने का मतलब, मतलब कि दूसरी इंडस्ट्रीज अपनी जरूरत के लिए इस इंडस्ट्री के ऊपर डिपेंड करते हैं, यानी कि अगर ये इंडस्ट्री नहीं होगा तो दूसरे इंडस्ट्री भी प्रॉपरली फंक्शन नहीं करने पाएंगे, प्रॉपरली का भैया करने ही नहीं पाएंगे, समझ गए। तो आयरन और स्टील इंडस्ट्री क्या हो गया, एक प्रकार का बेसिक इंडस्ट्री हो गया, ठीक है। अब बेसिक कहने का मतलब कि चाहे आप दूसरा कोई हेवी इंडस्ट्री बना रहे हो, चाहे सीमेंट का इंडस्ट्री बना रहे हो, चाहे आप कंप्यूटर का बना रहे हो, चाहे इलेक्ट्रॉनिक्स कुछ बनाते हो, तो आपको इसके ऊपर डिपेंड होना पड़ता है, आपको आयरन और स्टील की जरूरत होती है, ठीक है। अब यहां पर देखिए स्टील जो है, स्टील को इस्तेमाल किया जाता है बहुत सारे इंजीनियरिंग गुड्स बनाने में, कंस्ट्रक्शन मटेरियल में, डिफेंस में, मेडिकल में, टेलीफोन, साइंटिफिक इक्विपमेंट में, बहुत सारे कंज्यूमर गुड्स में भी। जैसे आप जो कार इस्तेमाल करते हैं, आपके फैमिली में कार होगा तो कार या फिर बाइक या फिर बाईसाइकिल, वो किससे बनता है? स्टील से बनता है, ये स्टील या फिर आयरन से बनता है। उसी तरीके से जो आपके आसपास बिल्डिंग्स बने हुए हैं उसमें जो रॉड्स लगे हुए हैं वो किस चीज के होते हैं? आयरन के रॉड्स होते हैं। इसी तरीके से जो स्टील और आयरन है वो एक प्रकार का बेसिक होता है, चाहे आप कोई भी इंडस्ट्री काम कर रहे हो, कुछ भी काम कर रहे हो, ठीक है। अब यहां पर बात कहें, एक एक्टिविटी दी गई है कि आप जरा सा क्या कीजिए कि आप ये पता लगाइए कि आपके आसपास कौन-कौन सी चीजें आयरन और स्टील की बनी हुई हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे एक पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट लिखा गया, क्या लिखा गया कि भैया देखो, production and consumption of steel is often regarded as the index of a country's development. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि भैया देखो, आपके देश में कितना स्टील और आयरन का कंजम्पशन हो रहा है, कितना उपयोग हो रहा है, कितना प्रोडक्शन हो रहा है, उसके आधार पर यह पता चलता है कि आपका देश कितना डेवलप है, आपके देश में कितना काम हो रहा है। अब लेकिन सर कैसे, ये कैसे हो सकता है कि भैया आयरन और स्टील के उपयोग से हमें यह कैसे पता चल जाएगा कि देश कितना डेवलप हो रहा है? देखो, किसी देश में अगर काम ज्यादा होगा, ज्यादा फैक्ट्रियां लग रही हैं, ज्यादा घर बन रहे हैं, ज्यादा एक्टिविटी हो रही है, तो आपको ज्यादा आयरन और स्टील की जरूरत होगी, क्योंकि ये एक प्रकार का बेसिक इंडस्ट्री है।
अगर आपके देश में कम एक्टिविटी होगी, कम घर बनेंगे, कम फैक्ट्रीज लगेंगे, कम प्रोडक्शन होगा, कम कार बनेंगे, कम बाइक बनेंगे, तो आपको आयरन और स्टील की डिमांड भी कम रहेगी। समझ गए? तो इसी तरीके से हम आसानी से पता लगा सकते हैं कि कौन सा देश कितना डेवलप कर रहा है, कितना डेवलप्ड है, किस आधार पर कि भैया देखो आयरन और स्टील का कितना प्रोडक्शन है, कितना कंजम्पशन है। ठीक है, अब यहां पर कहा जा रहा है कि iron and steel is a heavy industry. कैसा इंडस्ट्री है? हेवी इंडस्ट्री। क्यों है ये जरा सोचो, वीडियो को पॉज करो और नीचे कमेंट करो, मैं बता रहा हूं, लेकिन तुम कमेंट करके बताओ कि तुम्हें पता है कि भैया देखो आयरन और स्टील इंडस्ट्री हेवी इंडस्ट्री इस वजह से है क्योंकि इसमें जो भी रॉ मटेरियल यूज होता है वो भी बहुत हेवी होता है, और जो आयरन और स्टील जो कि आउटपुट निकलता है वो भी बहुत होता है, यानी कि फिनिश्ड गुड्स भी बहुत हेवी होते हैं। तो यहां पर यह बात ध्यान रखना। अरे भाई तुमको तो पता ही होगा कि आयरन और स्टील कितना भारी होता है, क्या तुम उठा सकते हो? जो घर बनाने के लिए जो रॉड्स आते हैं, छड़ाते हैं, देखते हो कितना हेवी होता है, उसी से तुम आसानी से गेस कर सकते हो कि यह कैसा होगा, आपका हेवी इंडस्ट्री होगा। अब ये हेवी है तो उससे नुकसान क्या होता है? नुकसान ये होता है कि जब इसको ट्रांसपोर्टेशन करना होता है तो इसका ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज्यादा आता है, यानी एक जगह से दूसरी जगह ले जाने में बहुत ज्यादा खर्चा आता है इसको। अब इसके बाद यहां पर आगे बताया गया है क्या कि स्टील बनाने में क्या-क्या उपयोग होता है, कितना उपयोग होता है। देखिए जब हम स्टील का प्रोडक्शन करते हैं, स्टील का प्रोडक्शन किससे होता है? आयरन ओर से होता है, जिससे कि आयरन का होता है। लेकिन स्टील का जब हम प्रोडक्शन करते हैं तो उसमें आयरन ओर भी यूज किया जाता है, कोकिंग कोल लगता है, लाइम स्टोन भी साथ में लगता है, साथ में कुछ अमाउंट में मैग्नीज को भी लगाया जाता है, और भी चीजें ऐड की जाती हैं स्टील को और भी मजबूत बनाने के लिए। लेकिन जब हम एक तरीके से बेसिक स्टील का प्रोडक्शन करते हैं तो उसमें आयरन ओर, कोकिंग कोल और lime stone four is to two is to one ratio में रिक्वायर्ड होते हैं। इसका क्या मतलब? इसका मतलब कि अगर हमें बनाना है क्या, आपका क्या बनाना है, हमें स्टील बनाना है, तो स्टील बनाना है तो हमें चार केजी आयरन ओर लगेगा, हमें दो केजी कोकिंग कोल लगेगा और एक केजी लाइम स्टोन लगेगा एक किलो स्टील बनाने के लिए। ठीक है, ये एक तरीके से रेशियो में ये बेसिक एलिमेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं। और यहां पर आगे क्या कहा गया है, some quantities of manganese are also required to harden the steel, यानी स्टील को और ज्यादा हार्ड बनाने के लिए कुछ मैग्नीज की भी हमें जरूरत होती है। अब यहां पर आगे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है, क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि where should the steel plant be ideally located, यानी कि स्टील प्लांट लगाने के लिए सबसे अच्छा जगह कौन सा हो सकता है।
तो यहां पर देखो, यहां पर एक और बात कहा जा रहा है, remember that the finished products also need an efficient transport network for their distribution to the markets and consumers. यहां पर कहा जा रहा है कि तुम ये जरा सोचो कि स्टील प्लांट कहां पर लगाना सबसे अच्छा होगा, लेकिन ध्यान रखना कि भाई हमें प्रोडक्ट पहुंचाकर बेचना भी है। तो देखो स्टील प्लांट लगाने का सबसे अच्छा जगह कहां होगा, जहां पर हमें आसानी से अपने नजदीक में रॉ मटेरियल मिल जाए, जिससे कि हमें ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट सस्ता पड़े, साथ में वहां से डिस्ट्रीब्यूशन के लिए रेलवे नेटवर्क हो, ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था हो, ताकि हम अपने फिनिश्ड गुड को ले जाकर मार्केट में बेच सके। तो इन बातों का ध्यान रख के क्या करना होता है, हमें एक तरीके से इंडस्ट्री लगानी होती है। कौन सी? स्टील इंडस्ट्री। ये एक तरीके से ये पॉइंट ध्यान रखिएगा, इससे क्वेश्चन बन सकता है, आपसे पूछा जा सकता है, इससे और कुछ क्वेश्चन बनेंगे तो मैं आपको बता दूंगा। यहां पर कहा जा रहा है कि 2019 में, यानी 2019 का जो सेशन था उसमें कुल मिलाकर 111 मिलियन टन्स क्रूड स्टील का प्रोडक्शन हुआ था, और जिसकी वजह से इंडिया जो था second highest crude steel producer था पूरे वर्ल्ड में। लेकिन यहां पर एक चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूं, यहां पर लिखा गया है कि भैया 111 मिलियन टन, और यहां पर ऊपर देखें तो ऊपर क्या कहता है, यहां पर 2019-20 में 102 मिलियन टन। ये क्या है भैया, एक ही किताब में दो अलग-अलग डाटा, कुछ तो गलत है। भैया देखो गलत नहीं है, गलत क्यों नहीं है, क्योंकि यहां पर जिस डाटा की बात की जा रही है 111 मिलियन टन, ये कहा जा रहा है crude steel production, crude steel production, और यहां पर 2019-20 में जो 102 मिलियन टन की बात की जा रही है यह फिनिश्ड, फिनिश्ड स्टील प्रोडक्शन। अब इन दोनों में फर्क क्या है? इन दोनों में फर्क है, क्रूड स्टील का सिंपल मतलब होता है कि आपने प्रोसेस किया, फैक्ट्री इंडस्ट्री लगाया, प्रोसेस किया और आपका बन गया स्टील। अब फिनिश्ड स्टील का मतलब है कि उस स्टील को आपने फिनिश किया, उससे रेलिंग बनाया या फिर कुछ कार में उपयोग किया या फिर किसी इस ऐसी चीज में उपयोग किया जहां पर उपयोग वो हो सकता है। मतलब समझ गया कि फिनिश करके उसको फाइनल प्रोडक्ट के रूप में हमने बेचा, वो हो गया फिनिश्ड आपका स्टील। और यहां पर क्रूड का मतलब कि बस हमने इंडस्ट्री लगाया है, हमने रॉ मटेरियल को प्रोसेस किया और स्टील हमारा बनकर तैयार हो गया, वो हो गया क्रूड स्टील। ठीक है, तो यहां पर यह पॉइंट आपका ध्यान रखिएगा। इसके बाद कहा जा रहा है कि हमारा 2019 में जो पर कैपिटा कंजम्पशन था फिनिश्ड स्टील का, वो वर्ल्ड में काफी कम था। कितना कम था भैया, ये जरा सा देख लेते हैं। कम था, कितना कम, 74 केजी पर एनम पर पर्सन।
समझ गए। और पूरे वर्ल्ड का एवरेज कितना है, टू थ-, टू हंड्रेड ट्वेंटी नाइन, यानी पूरे वर्ल्ड से करीब वन थर्ड है हमारा, ठीक है। Total production of finished steel का ये यहां पर देख सकते हैं, इसको तो आपने देख लिया, कोई ज्यादा जरूरत नहीं है। अब यहां पर कहा जा रहा है कि देखिए बहुत सारे आपके मिनी स्टील प्लांट्स भी होते हैं। जैसे अगर आप आइएगा यहाँ पर, अ, जमशेदपुर के रीजन में अगर आप देखिएगा तो यहाँ पर आपको मिलेगा कि बहुत सारे छोटे-छोटे प्लांट्स भी हैं, छोटे-छोटे स्टील के प्लांट्स हैं, जहां पर क्या होता है, जहां पर इलेक्ट्रिक फर्नेस होते हैं, स्टील स्क्रैप का उप-, उपयोग करते हैं, स्पॉन्ज आयरन का उपयोग करते हैं, इनका उपयोग करके क्या वो बनाते हैं, स्टील बनाते हैं, लेकिन बहुत कम क्वांटिटी में। जैसे बड़े स्टील प्रोडक्स-, प्रोड्यूसर में बहुत बड़े-बड़े इंडस्ट्री होंगे, फैक्ट्री होंगे, मिनी उतने बड़े नहीं होंगे, लेकिन ये भी प्रोडक्शन करेंगे आपके स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के हिसाब से। मतलब, मतलब कि किसी कार को चाहिए कि भैया हमारा जो स्टील होगा ना वो बहुत हाई क्वालिटी मजबूत वाला होना चाहिए, वो जाकर किसी मिनी प्लांट को बोल देगा कि मेरी रिक्वायरमेंट के हिसाब से स्टील बना दो, तो ये बना देगा। लेकिन जो बड़े इंडस्ट्री होते हैं वो ऐसा नहीं करते हैं, वो अपना स्पेसिफिक प्रोडक्शन करते हैं कि भैया ऐसा हम बना रहे हैं, बना रहे हैं, बना रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे क्या है, आगे यहां पर है कि process of manufacturing of steel, steel कैसे बनता है उसका प्रोसेस यहां पर शॉर्ट में हम डिस्कस कर रहे हैं कि देखिए सबसे पहले क्या होता है, रॉ मटेरियल को प्लांट तक पहुंचाया जाता है। प्लांट में क्या किया जाता है, ब्लास्ट फर्नेस, ब्लास्ट फर्नेस जहां पर कि आयरन ओर को गर्म किया जाता है, जलाया जाता है, वो उसकी बात की जा रही है। यहां पर आयरन ओर को मेल्ट किया जाता है, लाइम स्टोन को फ्लक्स के रूप में यूज किया जाता है, जो स्लैग बनता है जो कि एक तरीके से हम कह सकते हैं वेस्ट मटेरियल होता है, उसको हटाया जाता है। कोक, कोक को बर्न किया जाता है ओर को हीट करने के लिए। अब यहां पर ब्लास्ट फर्नेस का काम हो गया। फिर क्या होता है, फिर जो होता है पिग आयरन का निर्माण होता है। यहां पर मोल्टन मटेरियल जो होता है इसको मोल्ड्स में डाला जाता है, जिसको कि पिग में कहते हैं। मतलब कि जब आयरन जो है जब लिक्विड बन जाता है तो लिक्विड को शेप देने के लिए एक मोल्ड होता है कि उसको डेफिनेट शेप दिया जाए, स्क्वायर का शेप दिया जाए या फिर सर्कल का शेप दिया जाए, वैसा मोल्ड होता है उसको ढालने के लिए। लिक्विड डाला गया, लिक्विड डाला तो वो पूरा अपना शेप ले लिया और उसके बाद क्या हो गया, वो हमारा आयरन हो गया, ठीक है। अब इसके बाद बारी आती है स्टील मेकिंग की। जो पिग आयरन हुआ उसको क्या किया जाता है, उसको प्यूरिफाई किया जाता है मेल्ट करके, और साथ में ऑक्सीडाइज भी किया जाता है ताकि जितने भी इंप्योरिटीज हैं, जितनी भी उसमें जो जरूरत की चीजें नहीं हैं उसको हटाया जा सके। इसके साथ ही मैग्नीज, निकेल, क्रोमियम, इन चीजों को ऐड किया जाता है ताकि स्टील की क्वालिटी को बढ़ाया जा सके। और फिर आगे उसको शेप करके, प्रेस करके, कास्ट करके उसका शेप दे दिया जाता है और इस तरीके से हमारा स्टील का प्रोडक्शन हो जाता है, ठीक है।
आगे यहां पर देखिए, यहां पर आप मैप देख सकते हैं। मैप में आप यहां पर क्या देख रहे हैं, मैप आप अगर ध्यान से देखिएगा तो यहां पर आपको पता चलेगा कि इंडिया में जो आपके स्टील के प्लांट्स हैं, आयरन और स्टील प्लांट्स हैं, वो आपको इस रीजन में काफी ज्यादा देखने को मिलेंगे, जिसे हम छोटा नागपुर का रीजन कहते हैं। इसके अलावा और भी देश के दूसरे इलाके में है, लेकिन बहुत ज्यादा संख्या में आपको इस रीजन में देखने को मिलेगा। अब यहां पर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, यहां पर क्वेश्चन बनता है जो कि पहले आपको प्रीवियस ईयर्स में पूछा जा चुका है। ये क्वेश्चन बनता है कि भैया देखो, छोटा नागपुर रीजन में आयरन और स्टील प्लांट बहुत ज्यादा लोकेटेड क्यों है, यानी यहां पर सेंटर्ड क्यों है। ये आपका क्वेश्चन जो है ना, इसका आंसर यहां पर अभी हम तुरंत देखने वाले हैं। आंसर देखते हैं कि भैया क्या होगा, लेकिन उसके पहले हम क्या कर लेते हैं, कुछ हम देख लेते हैं कुछ पॉइंट्स। यहां पर कहा जा रहा है कि most of the public sector undertaking takings market their steel through Steel Authority of India Limited, यानी कि जितनी भी सरकारी कंपनियां हैं जो कि स्टील बनाती हैं, उनका जो स्टील बिकता है वो सेल के नाम से बिकता है, Steel Authority of India Limited के नाम से। यहां पर आगे कहा जा रहा है कि 1950 में चाइना और इंडिया जो थे वो लगभग बराबर क्वांटिटी में स्टील प्रोड्यूस करते थे, लेकिन आज जो चाइना है वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है स्टील का, और चाइना जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट कंज्यूमर है स्टील का। इससे आपको क्या पता चलता है? इससे यह पता चलता है कि जो चाइना है उसका ग्रोथ बहुत ज्यादा है और पिछले कई सालों से लगातार बहुत ज्यादा ग्रोथ हो रहा है, और उसके कंपैरिजन में इंडिया का उतना ग्रोथ नहीं होने पाया है जितना कि चाइना ने ग्रोथ अचीव कर लिया है। अब यहां पर आगे कहा, आपके प्रश्न का आंसर मिल गया। आपने जो मैंने अभी प्रश्न बताया था कि आपसे पूछा जाएगा, वो है कि छोटा नागपुर प्लेटू रीजन जो है यहां पर मैक्सिमम कंसंट्रेशन है आयरन और स्टील इंडस्ट्री का, ऐसा क्यों है? इसका रीजन यह है कि देखिए इस रीजन में बहुत सारे आपको एडवांटेजेस हैं इस इंडस्ट्री को लगाने के लिए, बहुत ज्यादा फायदे हैं। क्या फायदे हैं? यहां पर आयरन ओर आसानी से मिल जाता है क्योंकि इसी रीजन में आयरन ओर प्राप्त होता है, आसानी से हम सस्ते दामों पर ट्रांसपोर्ट करके फैक्ट्री तक पहुंचा सकते हैं। हाई ग्रेड रॉ मटेरियल, बहुत अच्छी क्वालिटी का रॉ मटेरियल भी हमें मिलता है। यहां पर लेबर भी काफी सस्ता मौजूद है, यानी कि आसपास के जो रीजन है वहां पर लोग काफी कम कीमत पर काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। और साथ में इंडिया में जो ये रीजन है, इस रीजन से आप ट्रांसपोर्टेशन भी कर सकते हैं, और साथ में इंडिया में डिमांड भी बहुत अच्छा है, इस वजह से, इस वजह से क्या है, इस रीजन में काफी आपको देखने को मिलेगा आयरन और स्टील इंडस्ट्री, ठीक है। और यहां पर आगे कहा जा रहा है कि India is an important iron and steel producing country in the world, yet we are not able to perform to our full potential largely due to. यहां पर यह भी क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आखिर हम लोग फुल पोटेंशियल पर काम करने में सक्षम क्यों नहीं हैं। तो यहां पर तो भैया सिंपली आपको चार, तीन चार पॉइंट्स बताए गए हैं, वही लिख दो, आपको आसानी से मार्क्स मिल जाएंगे। इसको थोड़ा सा एलोबरेट कर देना।
कि भाई high cost and limited availability of coking coal. भाई हमारे देश में जो कोकिंग कोल प्राप्त है ना, वो उसका कीमत एक तो बहुत ज़्यादा है और साथ में बहुत कम क्वांटिटी में अवेलेबल है। चाइना में बात करें तो चाइना में कोकिंग कोल बहुत सस्ता मिलता है, बहुत एक तरीके से अमाउंट बहुत ज़्यादा प्राप्त है इस वजह से। लोअर प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर, यानी जो यहाँ पर लोग काम करते हैं वो चाइना के कंपैरिजन में प्रोडक्टिविटी उनका कम है। यानी कि चाइना में अगर एक व्यक्ति 10 केजी अगर स्टील बना देगा एक घंटे में, तो यहाँ का व्यक्ति पांच, पांच केजी बनाएगा। इस तरीके से प्रोडक्टिविटी कम है। साथ में हमारे देश में एनर्जी का भी इशू है, यानी जो लाइन कटती है ना, बिजली कटती है, उससे भी प्रॉब्लम होता है, क्योंकि हमें स्टील इंडस्ट्री में बिजली की भी जरूरत होती है और इससे भी हमारा जो प्रोडक्शन है वो हैम्पर होता है। हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर भी काफी पुअर है, यानी कि हमारे देश में इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब क्या है? इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब कि स्टील, सॉरी, जो आपका रेलवे है वो व्यवस्था अच्छी हो कि हम ट्रांसपोर्टेशन कर सकें, रोड की व्यवस्था अच्छी हो कि हम ट्रांसपोर्टेशन कर सकें, हमको इलेक्ट्रिसिटी मिले कि हम प्रोडक्शन कर सकें, हमको एक तरीके से जो भी चीज चाहिए प्रोडक्शन के लिए वो सुविधा अगर मिल रही है तो वो क्या है, वही हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर है, और वो सुविधा उतनी अच्छी हमारे देश में मिलती नहीं है। अब यहां पर आगे आपको कंपेयर किया गया है इंडिया और चाइना का। 2015 से लेकर 2019 तक का आप डाटा देख सकते हैं कि इंडिया के कंपैरिजन में लगभग आप कह सकते हैं कि 10 गुना प्रोडक्शन चाइना करता है किस चीज का, स्टील का, क्रूड स्टील का। इंडिया में कितना 111, चाइना में कितना 996 मिलियन टन। तो समझ सकते हैं कि चाइना में कितना ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है। इसके बाद आगे कहा जा रहा है कि देखिए हम क्या करते हैं, हम बहुत अच्छी क्वालिटी का स्टील भी इंपोर्ट करते हैं दूसरी कंट्रीज से, लेकिन जो ओवरऑल जो प्रोडक्शन है स्टील का वो सफिशियंट है हमारे डोमेस्टिक डिमांड को लेकर, यानी कि हमारे देश में जितना भी जरूरत है उतना हम खुद से प्रोड्यूस कर सकते हैं। इसका मतलब हम सेल्फ डिपेंडेंट हो चुके हैं, सेल्फ रिलायंट हो चुके हैं स्टील प्रोडक्शन के मामले में। ठीक है, अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि जब देखिए इंडिया में लिबरलाइजेशन हुआ और फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आने लगा, उसकी वजह से इस इंडस्ट्री को काफी बूस्ट मिला, क्योंकि यहां पर बहुत सारे प्राइवेट एंटरप्रेन्योर्स आ गए, बहुत अच्छा ग्रोथ देखने को मिला, नई टेक्नोलॉजी आए, बहुत ज्यादा इन्वेस्टमेंट हुआ। उसकी वजह से क्या हुआ कि ये इंडस्ट्री में काफी हमें ग्रोथ देखने को मिला है। इसके साथ ही कहा जा रहा है there is a need to allocate resources for research and development to produce steel more competitively, यानी कि हमें बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज, पैसे, रिसोर्सेज लगाने की ज़रूरत है ताकि रिसर्च और डेवलपमेंट किया जा सके, ताकि हम अच्छी क्वालिटी का स्टील और भी प्रोड्यूस कर सके ज़्यादा कंपिटिटिवली, यानी कि सही रेट पर सही क्वांटिटी में हम ज़्यादा प्रोडक्शन कर सके।
यहां पर आगे आ जाता है अब हमारा एल्युमिनियम, यानी कि हमने स्टील और आयरन की बात कर ली, अब हम एल्युमिनियम की बात करेंगे। एल्युमिनियम की बात करें तो एल्युमिनियम स्मेल्टिंग, यानी कि यहां पर जो एक तरीके से इंडस्ट्री है उसको क्या हम कहते हैं, एल्युमिनियम स्मेल्टिंग कहते हैं, यानी एल्युमिनियम बनाना, एल्युमिनियम की इंडस्ट्री, उसी की बात की जा रही है। Aluminium smelting is the second most important metallurgical industry in India, यानी कि जो मिनरल बेस्ड इंडस्ट्री है उसमें सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्यों है, एल्युमिनियम है। अब इसका रीजन क्या है, क्योंकि ये भी एक तरीके का बेसिक इंडस्ट्री है, क्योंकि जिस तरीके से आयरन और स्टील की हमें हर जगह जरूरत होती है, उसी तरीके से बहुत सारे इंडस्ट्रीज में रॉ मटेरियल या फिर बेसिक आपका जो रिक्वायरमेंट होता है वो आपका एल्युमिनियम होता है। अब आ, इस एल्युमिनियम के फायदे क्या हैं, क्यों हम एल्युमिनियम का इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये बहुत हल्का होता है, कोरोजन इसमें बहुत कम लगता है, या फिर ये रेजिस्टेंट होता है कोरोजन से, हीट का बहुत अच्छा कंडक्टर होता है, मेलिएबल होता है और स्ट्रांग बन जाता है जब इसमें हम दूसरे मेटल्स को ऐड कर देते हैं। यानी कि इसमें हम कुछ एडिशन करें, जिस तरीके से हम क्या बनाते हैं, स्टील बनाते हैं, उसी तरीके से इसका अगर हम अलॉय बनाते हैं तो वो भी काफी मजबूत होता है, ठीक है। और इसका इस्तेमाल कहां होता है, इसका इस्तेमाल होता है एयरक्राफ्ट manufacturing करने में, यूटेंसिल्स बनाने में यानी बर्तन बनाने में, वायर्स बनाने में, और भी बहुत जगहों पर, कारों में भी इसका इस्तेमाल होता है, या फिर और भी बहुत जगहों पर एल्युमिनियम का इस्तेमाल होता है। अब यहां पर एल्युमिनियम धीरे-धीरे बहुत ज्यादा फेमस हो चुका है। क्यों फेमस हो गया है? क्योंकि इसको स्टील के जगह पर, कॉपर के जगह पर, जिंक के जगह पर, लेड के जगह पर बहुत सारे इंडस्ट्रीज में यूज किया जा रहा है। एग्जाम्पल सर, एग्जाम्पल क्या होगा, जैसे पहले कार्स में स्टील का उपयोग होता था, अब कार्स में बहुत ज्यादा एल्युमिनियम का उपयोग होता है। वायर्स में पहले हम बहुत ज्यादा कॉपर इस्तेमाल करते थे, लेकिन अब हम एल्युमिनियम का इस्तेमाल बढ़ा रहे हैं। इसी तरीके से और भी दूसरे इंडस्ट्रीज हैं जहां पर हम क्या कर रहे हैं, दूसरे मेटल्स को रिप्लेस कर रहे हैं। किस चीज से? एल्युमिनियम से रिप्लेस कर रहे हैं, ठीक है। अब यहां पर आगे बढ़ते हैं तो आगे यहां पर कहा जा रहा है aluminium smelting plants in the country are located in Odisha, West Bengal, Kerala, Uttar Pradesh, Chhattisgarh, Maharashtra and Tamil Nadu. यानी जो एल्युमिनियम से जुड़े हुए प्लांट्स हैं, जो आपके फैक्ट्रीज हैं, वो इन रीजन में ज्यादातर पाए जाते हैं। इसके अलावा अगर हम आगे बढ़ें तो आगे यहां पर क्या कहा जा रहा है कि भैया देखो, जो एल्युमिनियम में जो रॉ मटेरियल उपयोग होता है ना, उसका नाम क्या है, बॉक्साइट। बॉक्साइट एक तरीके का रॉ मटेरियल है जो कि एल्युमिनियम बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। अब ये बॉक्साइट जो है ये काफी भारी होता है रॉ मटेरियल, जैसा कि भाई मेटालर्जिकल इंडस्ट्री है, एल्युमिनियम बेसिक इंडस्ट्री है, एल्युमिनियम हेवी होता है, तो इसका रॉ मटेरियल भी हेवी होता है और ये एक तरीके का हेवी इंडस्ट्री में आता है, ठीक है। ये काफी बल्कि होता है, डार्क रेडिश कलर का होता है और यहां पर आगे नीचे बताया गया है कि एल्युमिनियम बनाया कैसे जाता है, ठीक है।
अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि इलेक्ट्रिसिटी भी काफी ज्यादा रिक्वायर्ड होता है इस इंडस्ट्री को चलाने के लिए, और साथ में यह भी काफी जरूरी है कि हमें जो रॉ मटेरियल है वो काफी सस्ते कॉस्ट पर मिले ताकि हम एक तरीके से इंडस्ट्री को अच्छी तरीके से चला सकें। और ये दोनों जो फैक्टर्स हैं ये एक तरीके से बहुत ज्यादा डिसाइड करते हैं कि भैया ये एल्युमिनियम की इंडस्ट्री लगेगी कहाँ, यानी कि कौन-कौन सी चीजें। आपका पहला तो रेगुलर सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और दूसरा क्या है, रॉ मटेरियल्स का कॉस्ट, मिनिमम कॉस्ट, यानी सबसे सस्ता से सस्ता मिले। तो यहां पर आपसे अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि भैया देखो जो एल्युमिनियम इंडस्ट्री है उसका लोकेशन किन फैक्टर्स के ऊपर डिपेंड करता है, तो आप यहां से आंसर कर सकते हैं क्या, रेगुलर सप्लाई ऑफ इलेक्ट्रिसिटी और assured source of raw material at minimum cost. ये आपके दो फैक्टर्स हैं। अब यहां पर आगे क्या किया गया है, आपको बताया गया कि भैया देखो एल्युमिनियम जो है ये बनता कैसे है, इसका पूरा प्रोसेस समझाया गया है। यहां पर जैसे बताया जा रहा है कि आपको एक टन एल्युमिनियम बनाने के लिए चार से छह टन आपको बॉक्साइट लगता है। ये बॉक्साइट की क्वालिटी पर डिपेंड करता है, अच्छी क्वालिटी में सिर्फ चार टन, खराब क्वालिटी में छह टन। चार से छह टन आपने बॉक्साइट लिया, उससे आपने क्या बनाया, एल्यूमिना बनाया, दो टन बना एल्यूमिना। फिर इसको और प्यूरिफाई कीजिएगा, प्रोसेस कीजिएगा, तब जाकर आपको एक टन एल्यूमिनियम मिलता है जिसको कि आप मेटल के रूप में उपयोग कर सकते हैं। अब यहां पर हम प्रोसेस देख लेते हैं। तो प्रोसेस में यहां पर बात करें तो जो आपका रॉ मटेरियल होता है यानी बॉक्साइट होता है, सबसे पहले इसकी क्वेरिंग की जाती है, यानी इसको निकाला जाता है, फिर इसको ट्रांसपोर्ट किया जाता है रेलवे या फिर शिप के जरिए, जैसा भी हमारे पास सुविधा अवेलेबल हो। हमारे देश में ट्रेन से भी ट्रांसपोर्टेशन होता है रॉ मटेरियल्स का। फिर इसको पहुंचाया जाता है एल्युमिनियम रिफाइनरी में। अब ये रिफाइनरी क्या काम करती है, ये इस बॉक्साइट को क्रश करती है और साथ में क्या बनाती है, एक तरीके का लिक्विड बनाती है, स्लरी बनाती है, जिसमें कि आपका एल्यूमिना डिसॉल्व हो जाता है, डिसॉल्व करके बाहर आ जाता है। अब यहां पर आपको जो आपका बल्क ओर बनता है, जो एल्यूमिना बना, उसको फिर आगे एल्यूमिनियम स्मेल्टर में भेज दिया जाता है। इसके साथ ही हमें कैल्सिनेटेड पेट्रोलियम कोक की जरूरत होती है, पीच की जरूरत होती है कोयलरी से, ये सारी रिक्वायरमेंट्स होती है, बेसिक रिक्वायरमेंट्स जो कि आपको एल्यूमिनियम बनाने में जरूरी होती है। फिर ये जो एल्यूमिनियम स्मेल्टर्स होते हैं ये क्या काम करते हैं, यहां पर जो आपका एल्यूमिना बना, यानी यहां पर ये जो स्लरी बना, जो आपका लिक्विड फॉर्म में बना, उसको क्या किया जाता है, यहां पर जो मोल्टन मेटल होता है, यहां पर एक क्रायोलाइट का आपका इलेक्ट्रोड के रूप में इस इलेक्ट्रो सॉरी इलेक्ट्रोलाइट के रूप में इस्तेमाल किया जाता है, जिससे कि एल्यूमिनियम में इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है। सॉरी एल्यूमिनियम बोल रहा हूं, जो आपका लिक्विड बना उसमें इलेक्ट्रोलिसिस किया जाता है और इसमें इलेक्ट्रिसिटी लगती है। इलेक्ट्रिसिटी कितनी लगती है, 18,600 किलोवाट पर आवर, लगभग एक टन ओर के लिए 18 मेगावाट की बिजली लगती है। समझ गए।
इतना आपका इलेक्ट्रिसिटी लगता है। अब यहाँ पर इतना आपका इलेक्ट्रिसिटी करने के बाद आपको क्या मिलेगा? एल्यूमिनियम मिलेगा इस पूरे प्रोसेस के बाद। तो अब हम आगे बढ़ते हैं, ये तो आपका प्रोसेस है, ठीक है। अब यहाँ पर एक्टिविटी है, एक्टिविटी को आप खुद से कर सकते हैं, उसको उतना ज्यादा बताने की मुझे नहीं लगता कि जरूरत है, इसलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हमारे सामने क्या है, केमिकल इंडस्ट्री है। केमिकल इंडस्ट्रीज की बात करें तो केमिकल इंडस्ट्री का मतलब क्या? केमिकल इंडस्ट्री का मतलब कि हमारे देश में जो डिफरेंट टाइप ऑफ केमिकल्स बनते हैं, जैसे कि आपका बहुत सारे एच सी एल का प्रोडक्शन हो गया, एच टू एस ओ फोर का प्रोडक्शन हो गया, ये आपका केमिकल का एग्जाम्पल दे रहा हूं, यही इंडस्ट्री नहीं होता, इसके अलावा बहुत तरीके के इंडस्ट्री होते हैं केमिकल्स में। तो यहां पर बात करें तो इंडिया में जो केमिकल इंडस्ट्री है ये बहुत ही फास्ट ग्रो कर रही है और बहुत ही डाइवर्सिफाइड है, यानी बहुत डिफरेंट तरीके के आपके केमिकल्स बनाए जाते हैं और साथ में बहुत ज्यादा इसका ग्रोथ भी हमें देखने को मिल रहा है। यहां पर आप जब केमिकल इंडस्ट्री की बात करें तो इसमें आपको लार्ज स्केल इंडस्ट्री भी देखने को मिलेंगे और साथ में स्मॉल स्केल इंडस्ट्री भी देखने को मिलेंगे। और यहां पर जो हमारा केमिकल इंडस्ट्री है इसको जनरली हम दो कैटेगरीज में बांटते हैं। पहला आपका क्या हो गया, इनऑर्गेनिक जो आपका होता है सेक्टर यानी इनऑर्गेनिक केमिकल्स, और दूसरे क्या हो गए, ऑर्गेनिक केमिकल्स, उसके ऑर्गेनिक सेक्टर्स। दो डिफरेंट टाइप ऑफ आपका, आप कह सकते हैं केमिकल इंडस्ट्री में दो डिफरेंट टाइप ऑफ सेक्टर होते हैं, इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक। ऑर्गेनिक का मतलब जिसमें कार्बन कंटेंट या फिर आपका इस तरीके की चीजें हो गई, और इनऑर्गेनिक बाकी दूसरे सारे। तो इनऑर्गेनिक केमिकल्स की बात करें तो यहां पर आपका सल्फ्यूरिक एसिड यानी कि जो एच टू एस ओ फोर है उसका प्रोडक्शन होता है, जिसका कि manufacturing में यूज होता है किस चीज के, fertiliser, synthetic fibre, plastic, adhesive, paint, dye stuff, इन सभी चीजों में इस्तेमाल होता है। यानी जब हम केमिकल्स की बात करते हैं तो केमिकल्स से जो आपका प्रोडक्शन होता है, जो चीजें बनती हैं, उसको इस्तेमाल किया जाता है दूसरी फैक्ट्रीज में। कौन सी फैक्ट्री? फर्टिलाइजर के फैक्ट्री, सिंथेटिक फाइबर जो प्लास्टिक्स आप उपयोग करते हैं उसमें, एडहेसिव यानी गोंद बनाने में, पेंट बनाने में, डाई के लिए जो चीजें बनती हैं उसके लिए। इसके अलावा जो दूसरे केमिकल्स बनते हैं वो कौन-कौन से हैं, नाइट्रिक एसिड का प्रोडक्शन, अल्कालाई का प्रोडक्शन, सोडा ऐश का प्रोडक्शन। सोडा ऐश का उपयोग कहाँ होता है, ग्लास के प्रोडक्शन में, जो ग्लास आप यूज करते हैं, शीशे का उपयोग करते हैं, उसकी बात की जा रही है। सोप के प्रोडक्शन में, डिजर्ट, डिटर्जेंट, पेपर, इन सभी जगहों पर सोडा ऐश का उपयोग होता है। साथ में कॉस्टिक सोडा का भी प्रोडक्शन किसमें आता है, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में ही, सॉरी इनऑर्गेनिक सेक्टर में ही आता है। अब यहां पर कहा जा रहा है कि this industries are widely spread over the country, यानी ये जो इंडस्ट्री है इनऑर्गेनिक वाली, इनऑर्गेनिक वाली, ये पूरी इंडिया में फैले हुए हैं अलग-अलग जगहों पर। तो जरा इस क्वेश्चन के आंसर सोचिए कि भैया ऐसा क्यों है, क्यों है ऐसा। तो यहां पर मैं फैक्टर बता देता हूं।
तो भैया देखो, किसी भी इंडस्ट्री को लगाने के लिए हमें क्या चाहिए? पहला तो रॉ मटेरियल हमें सस्ता मिलना चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन सुविधा अवेलेबल होनी चाहिए, साथ में जो प्रोडक्ट बनेगा उसको मार्केट तक पहुंचाने के लिए भी हमारे पास सुविधा होनी चाहिए और कॉस्ट भी कम लगना चाहिए। तो ये दोनों फैक्टर्स इसको कैसे प्रभावित करते हैं ये खुद से आप आंसर कीजिए, क्योंकि सब चीज मैं ही थोड़ी ना बताऊंगा, अभी कुछ पढ़ रहे हो, समझ गए। तो यहां पर आगे देखो, आगे यहां पर क्या है, यहां पर कहा जा रहा है कि जो ऑर्गेनिक केमिकल्स हैं इसमें आपको आ जाते हैं पेट्रोकेमिकल्स, जिसको कि आपको synthetic fibre, synthetic rubber, plastic बनाने में उपयोग किया जाता है। यानी जो पेट्रोकेमिकल्स होते हैं, जो आपका क्रूड ऑयल होता है जिससे कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट बनते हैं, और भी जो पेट्रोकेमिकल्स होती हैं उनकी बात यहां पर की जा रही है। तो यहां पर बात करें तो इनका उपयोग प्लास्टिक्स के अलावा डाई स्टफ, दवाइयां बनाने में, फार्मास्यूटिकल्स में, इन सभी चीजों में इस्तेमाल किया जाता है। जो ऑर्गेनिक केमिकल प्लांट्स होते हैं ना, ये आपको ऑयल रिफाइनरीज या फिर पेट्रोकेमिकल प्लांट्स के नजदीक लोकेटेड होते हैं। क्यों? क्योंकि इनको रॉ मटेरियल मिलता है रिफाइनरीज से। जो क्रूड ऑयल आया, जो पेट्रोलियम आपको रॉ मटेरियल आया, उसको ऑयल जो रिफाइनरीज होती हैं वो प्रोसेस करती हैं और फिर इनको जो भी रॉ मटेरियल चाहिए वो इनको वहां से प्राप्त हो जाता है। यहां पर आगे कहा जा रहा है कि the chemical industry is its own largest consumer, यानी जो केमिकल इंडस्ट्री है वो जो, जो चीजें बनाती है वो केमिकल इंडस्ट्री खुद ही इस्तेमाल कर लेती है बहुत बड़ी संख्या में। अब देखिए सर ऐसा कैसे है? ऐसा इसलिए है क्योंकि डिफरेंट टाइप ऑफ केमिकल का उपयोग होता है डिफरेंट टाइप ऑफ केमिकल बनाने के लिए। जैसे मैंने क्या बनाया, सल्फ्यूरिक एसिड बनाया, एचसीएल बनाया एक फैक्ट्री में। अब दूसरा फैक्ट्री है उसको रिएक्शन करवाने के लिए एचसीएल चाहिए, तो वो एचसीएल खरीद लेगा और अपने फैक्ट्री में इस्तेमाल कर लेगा। इसी तरीके से अलग-अलग केमिकल्स का इस्तेमाल कर लिया जाता है दूसरे केमिकल इंडस्ट्री के द्वारा, और इस वजह से जो केमिकल इंडस्ट्री है वो खुद ही अपने प्रोडक्ट को बहुत ज्यादा यूज करती है। यानी एक फैक्ट्री से खरीदकर दूसरी फैक्ट्री, दूसरी से तीसरी, पहली से तीसरी, दूसरी से चौथी, इस तरीके से आपस में खरीद खरीद कर different type of product, different type of chemical ये लोग बनाते रहते हैं। और फिर वो आगे चलकर इनका उपयोग होता है, जैसे कि आपको जैसे यहां पर बहुत सारे एग्जाम्पल दिए गए, dye stuff, drug, petro pharmaceutical, बहुत सारी चीजें, तो इन सभी जगहों पर इस्तेमाल होता है। यहां पर आगे कहा जा रहा है कि basic chemicals undergo processing to further produce other chemicals that are used for industrial application. यानी जो बेसिक केमिकल्स होते हैं इनको इस्तेमाल करके दूसरे केमिकल्स बनाए जाते हैं, फिर उसको प्रोसेस करके क्या बनाया जाता है, ऐसी चीजें बनाई जाती हैं जिसको इस्तेमाल किया जाता है इंडस्ट्रीज में। जैसे एचसीएल का एग्जांपल यहां पर लिया गया कि एचसीएल बनाया जाता है, एचसीएल का इस्तेमाल करके बहुत सारी चीजें बनाई जाती हैं। क्या बनाई जाती हैं? तो भैया देखो यहां पर फर्टिलाइजर, सिंथेटिक फाइबर, प्लास्टिक और भी जगहों पर इस्तेमाल होता है। सोडा ऐश का प्रोडक्शन हुआ जो कि एक तरीके से बेसिक हो गया, इसका इस्तेमाल होता है ग्लास बनाने में, सोप बनाने में, डिटर्जेंट, पेपर बनाने में, सभी जगहों पर इस्तेमाल होता है।
ठीक है, तो इसके बाद अब हम आ जाते हैं फर्टिलाइजर इंडस्ट्री के ऊपर। फर्टिलाइजर इंडस्ट्री की बात करें तो जो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री है वो मेनली आपका सेंटर्ड है नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स के आसपास, यानी कि जो नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स हैं जिसमें कि मेनली आपका यूरिया आ जाता है वो बनाया जाता है फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में। इसके अलावा फॉस्फेटिक जो फॉस्फेट कंटेन, कंटेन करने वाले जो फर्टिलाइजर्स होते हैं उनको बनाया जाता है। और अमोनियम फॉस्फेट आपका डीएपी क्या है, अमोनियम फॉस्फेट है। साथ में कॉम्प्लेक्स फर्टिलाइजर्स जिसमें कि आपका नाइट्रोजन, फॉस्फेट और पोटास मौजूद होता है, इन सभी को मेनली बनाया जाता है किस चीज में, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में। तो फर्टिलाइजर इंडस्ट्री में यही क्यों बनाए जाते हैं मेनली, ये जरा सा सोचिए। उसका रीजन ये है कि हमारे देश में जो फर्टिलाइजर्स यूज होते हैं उसमें ये कंटेंट वाले फर्टिलाइजर्स मेनली यूज होते हैं, इस वजह से यहां पर कहा जा रहा है कि जो इनमें से थर्ड है यानी कि जो पोटास है वो इंटायरली इंपोर्ट किया जाता है विदेशों से। उसका रीजन ये है कि पोटास हमारे देश में नहीं पाया जाता है, मेरे ख्याल से बिल्कुल ही नहीं पाया जाता है, और है भी तो इतनी क्वांटिटी में नहीं है कि हम उसको फैक्ट्रीज में इस्तेमाल कर सकें। आगे यहां पर कहा जा रहा है कि जब इंडिया में ग्रीन रिवॉल्यूशन हुआ, ग्रीन रिवॉल्यूशन का मतलब जब इंडिया में खेती को बहुत ज्यादा बढ़ावा दिया गया, बहुत सारे एच वाई वी सीड्स और भी चीजों का इस्तेमाल करके एग्रीकल्चर को ग्रोथ करवाने की कोशिश की गई, उसकी वजह से क्या हुआ, उसकी वजह से फर्टिलाइजर्स का भी डिमांड बढ़ा। और जब फर्टिलाइजर्स का डिमांड बढ़ा तो इंडिया के अलग-अलग पार्ट्स में जैसे कि गुजरात, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, पंजाब, केरल में क्या होने लगा, फर्टिलाइजर बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होने लगा। और भी जगहों पर प्रोड्यूस होते हैं, लेकिन यहां पर पूरे इंडिया के रिक्वायरमेंट का आधा से भी ज्यादा प्रोड्यूस होता है। दूसरे जो राज्य हैं जहां पर प्रोडक्शन होता है वो कौन से हैं, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, राजस्थान, बिहार, महाराष्ट्र, असम, वेस्ट बंगाल, गोवा, दिल्ली, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, ये सारे राज्यों में भी फर्टिलाइजर्स बनाए जाते हैं। तो देखिए यहां पर जितने भी आपको इंडस्ट्रीज वगैरह के बारे में बताया जा रहा है, तो सबसे पहले तो यहां पर आपको सभी इंडस्ट्रीज के लोकेशन बताए जा रहे हैं कि कहां-कहां लोकेटेड हैं, उनका यूज क्या होता है, इस तरीके की बातें मेनली आपको इस चैप्टर में फोकस करनी है सभी इंडस्ट्रीज के ऊपर। आगे हमारे सामने सीमेंट इंडस्ट्री। अब हम सीमेंट इंडस्ट्री की बात करने वाले हैं। तो देखिए सीमेंट जो है वो बहुत ही बेसिक चीज है, बहुत ही बेसिक चीज इंडस्ट्री है। क्यों? क्योंकि हमें जितने भी कंस्ट्रक्शन एक्टिविटी करने हैं अपने देश में, अपने शहर में, अपने गांव में, तो वहां पर हमें सीमेंट की जरूरत होती है। क्योंकि सीमेंट का उपयोग कहां होता है? बिल्डिंग बन, बिल्डिंग बनाने में, घर बनाने में, फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज बनाने में, रोड, एयरपोर्ट, डैम, सभी जगहों पर हम कोई भी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं हमें उसमें सीमेंट की जरूरत होती ही है। और ये जो इंडस्ट्री है ये एक तरीके का हेवी इंडस्ट्री होता है, क्योंकि इसका रॉ मटेरियल क्या होता है, बल्कि होता है, हेवी होता है, और साथ में इसका जो फाइनल प्रोडक्ट निकलता है, जो फाइनल गुड निकलता है, वो भी क्या है, एक तरीके का हमारा हेवी आइटम होता है। और इसमें जो चीजें रिक्वायर्ड होती हैं, जो आपका बेसिक रिक्वायरमेंट होता है रॉ मटेरियल का, उसमें क्या-क्या चीजें रिक्वायर्ड होती हैं, तो इसमें रिक्वायर्ड होता है लाइम स्टोन, सिलिका, जिप्सम, इसके अलावा कोल और इलेक्ट्रिक पावर भी नीडेड होते हैं। साथ में हमें एफिशिएंट ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम चाहिए, जैसे कि हमारे देश में रेल ट्रांसपोर्टेशन का काफी ज्यादा उपयोग होता है, ताकि हम अपने रॉ मटेरियल को ला सकें, साथ में फिनिश्ड प्रोडक्ट को ले जाकर मार्केट में बेच सकें। अब यहां पर ये जो इंडस्ट्री है ये स्ट्रेटेजिकली लोकेटेड है गुजरात में, यानी बहुत बड़ी संख्या में गुजरात में आपको सीमेंट इंडस्ट्री मिल जाएंगे। क्यों भैया, क्यों? क्योंकि मार्केट नजदीक है। मार्केट है कहां पे? गल्फ कंट्रीज की बात की जा रही है, यानी जो आपके सऊदी अरब हो गए या फिर उसके आसपास के जो देश हैं जो कि गल्फ देश कहलाते हैं, यहां पर अपने सीमेंट को बेचने के लिए, सीमेंट को वहां तक पहुंचाने के लिए, तो जो फैक्ट्री ओनर्स हैं उन्होंने अपने इंडस्ट्री को कहां सेटअप किया है? गुजरात में सेटअप किया है। क्यों? क्योंकि गुजरात से आप आसानी से ट्रांसपोर्ट करके शिप के जरिए अपने प्रोडक्ट को गल्फ कंट्रीज में पहुंचा सकते हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे बताया गया है कि भाई इंडिया में जो पहला आपका सीमेंट इंडस्ट्री, सीमेंट फैक्ट्री लगा था, सीमेंट प्लांट लगा था, वो चेन्नई में लगा था 1904 में। और जब इंडिया आजाद हुआ, देश आजाद हो गया, तो इस इंडस्ट्री को काफी ज्यादा सॉरी काफी ज्यादा एक्सपेंशन मिला, बहुत नए नए इंडस्ट्रीज खुल गए, नए नए फैक्ट्रीज खुल गए सीमेंट के। ठीक है, अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कि improvement in quality has found the produce a readily available market in East Asia, Middle East, Africa and South Asia apart from large demand within the country. क्योंकि हमने अपनी अच्छी क्वालिटी कर ली, सीमेंट की क्वालिटी अच्छी कर ली, तो हम अपने प्रोडक्ट को जाकर कहां बेचने पा रहे हैं? हम अपने प्रोडक्ट को मिडिल ईस्ट में भी बेच पा रहे हैं, ईस्ट एशिया में भी बेच पा रहे हैं, अफ्रीका, साउथ एशिया, सभी जगहों पर बेचने पा रहे हैं, और हमारे देश में तो रिक्वायरमेंट है ही। अब यहां पर बात करें तो ये जो इंडस्ट्री है ये बहुत अच्छा काम कर रही है, चाहे वो प्रोडक्शन के मामले में हो या फिर एक्सपोर्ट के मामले में है। और साथ में यहां पर यह भी कोशिश की जा रही है कि बहुत ज्यादा डिमांड जनरेट किया जा सके हमारे देश में, ताकि इस इंडस्ट्री को लगातार सस्टेन किया जा सके, चलाया जा सके। ठीक है, आगे अब हम बात करते हैं ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री की। ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के बारे में बात करें तो सिंपली कहें तो भैया कार, मोटरसाइकिल, इन चीजों की बात हो रही है। ठीक है, तो automobile provides vehicle for quick transport of good services and passengers, यानी जो कार्स होते हैं, ट्रक होते हैं, इनकी बात हो रही है कि ये जो होते हैं इनकी वजह से हम आसानी से बहुत जल्दी बहुत सारी चीजों को रिमोट एरियाज में भी पहुंचा सकते हैं। अब ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में आपके trucks, buses, cars, motorcycle, scooter, three wheeler, multi utility vehicle, ये सारे आ जाते हैं जो कि इंडिया में अलग-अलग जगहों पर बनाए जाते हैं।
जब इंडिया में लिबरलाइजेशन हुआ, लिबरलाइजेशन मतलब क्या हुआ? मतलब कि यहां पर फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को अलाउ किया गया, प्राइवेट कंपनीज को अलाउ किया गया, तो उससे क्या हुआ? उससे ये हुआ कि नए नए बहुत सारे आपको व्हीकल्स बनने लगे, यहां पर डिमांड भी बहुत ज्यादा आने लगा, जिससे क्या हुआ, ये जो इंडस्ट्री थी ये काफी ग्रोथ करने लगी, बहुत ज्यादा ग्रोथ होने लगा। इंडिया में पैसेंजर्स कार का डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ने लगा, टू व्हीलर थ्री व्हीलर का भी डिमांड बहुत ज्यादा बढ़ने लगा, और इससे क्या हुआ कि पूरा इंडस्ट्री में काफी हमें बूम देखने को मिलता है। यहां पर क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा जो कि प्रीवियस ईयर में पूछा भी गया है कि भैया जो लिबरलाइजेशन है इसका क्या इंपैक्ट पड़ा हमारे ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री के ऊपर। तो यहां पर इस सारे सिनेरियो को आप एक्सप्लेन करके लिख सकते हैं कि भैया फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट आया, प्राइवेट प्लेयर्स आए, एफडीआई आया, जिससे कि रिसर्च डेवलपमेंट में इन्वेस्टमेंट हुआ, लोगों के लिए अच्छे कार, सस्ते कार, इस तरीके की चीजें होने लगी। इसको आप एक्सप्लेन करके यहां से कहानी बनाकर लिख सकते हैं, ठीक है। यहां पर आगे कहा जा रहा है कि ये जो इंडस्ट्री है ये आपका मेनली लोकेटेड है दिल्ली, गुरुग्राम, मुंबई, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, लखनऊ, इंदौर, हैदराबाद, जमशेदपुर, बेंगलोर, इन सारे रीजन में ये इंडस्ट्री लोकेटेड है। आगे बढ़ते हैं, आगे हमारे सामने आ जाता है अगला इंडस्ट्री। अगला इंडस्ट्री यहां पर क्या आ जाता है? Information technology and electronics industry, यानी कि जो आईटी इंडस्ट्री है उसकी बात हो रही है, सॉफ्टवेयर और आईटी इंडस्ट्री की। जो इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री है ये इसमें बहुत सारी चीजें आ जाती हैं, वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट आ जाते हैं, जैसे कि ट्रांजिस्टर सेट से लेकर टेलीविजन तक, यानी ट्रांजिस्टर बनाने से लेकर टेलीविजन तक, या फिर टेलीफोन से लेकर टेली सेलुलर टेलीकॉम से लेकर टेलीफोन एक्सचेंज, रडार, कंप्यूटर, सारी चीजें आ जाती हैं इसी सेक्टर में। साथ में आपका सॉफ्टवेयर भी इसी में आ जाएगा, ठीक है। अब यहां पर कहा जा रहा है कि देखिए जो टेलीकॉम, जो आपका जो ये सारी चीजें हैं ये आपका इसी में आता है। और इंडिया में जो बेंगलोर है वो एक तरीके से इलेक्ट्रॉनिक कैपिटल के रूप में सामने आ चुका है। इसके अलावा जो दूसरे इंपॉर्टेंट सेंटर्स हैं इलेक्ट्रॉनिक गुड्स के वो हैं आपके मुंबई, दिल्ली, हैदराबाद, पुणे, चेन्नई, कोलकाता, लखनऊ, कोयम्बतूर, ये सारे रीजन्स हैं। और जो मेजर इंडस्ट्री है इस, इस इंडस्ट्री का जो मेजर बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो आपका लोकेटेड है कहां पर? बेंगलोर, नोएडा, मुंबई, चेन्नई, हैदराबाद, पुणे, इन सारी जगहों पर लोकेटेड है। और जो एक मेजर इंपैक्ट हुआ है इस इंडस्ट्री का वो है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन के ऊपर, यानी इसकी वजह से बहुत बड़ी संख्या में लोगों को जॉब मिले हैं, बहुत बड़ी संख्या में एम्प्लॉयमेंट जनरेट हुआ है। और साथ में यहां पर आगे कहें तो यहां पर आगे क्या कहा जा रहा है कि जब the continuous growth in the hardware and software is the key to the success of IT industry in India, यानी कि सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर में ग्रोथ की वजह से हमें आईटी इंडस्ट्री में बहुत अच्छा ग्रोथ देखने को मिल रहा है। आगे यहां पर कहा जा रहा है कि भैया देखो यहां पर क्या है, केबल मैनेजमेंट का एक एग्जांपल दिया गया है। यहां पर सारे इंडस्ट्रीज वगैरह खत्म हो गए। अब यहां पर आगे हमें पढ़ना है industrial pollution and environmental degradation, यानी कि जो इंडस्ट्री है उसकी वजह से पॉल्यूशन होता है, एनवायरमेंट को नुकसान होता है, इन चीजों की अब हमें बात करनी है, ठीक है। जरा सा देख लेते हैं।
तो यहां पर क्या है, although industries contribute significantly to India's economic growth and development, the increase in pollution of land, water, air, noise and, uh, resulting degradation of environment that I have caused cannot be overlooked. देखिए, industries की वजह से इंडिया का इकोनॉमिक ग्रोथ तो हो रहा है, हमें बहुत ज़्यादा चीज़ें मिल रही हैं, हमारा लाइफ आसान हो रहा है, सभी चीज़ें हो रही हैं, लेकिन इसकी वजह से इसका एक निगेटिव इंपैक्ट भी पड़ता है। वो क्या होता है? वो होता है पॉल्यूशन और साथ में एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन। पॉल्यूशन कैसा? पॉल्यूशन आपका होता है एयर का, वाटर का, लैंड का, नॉइज का, इस तरीके के पॉल्यूशन होते हैं और साथ में एनवायरनमेंट की क्वालिटी भी खराब हो रही है पॉल्यूशन की वजह से। इन चीज़ों को हम छोड़ नहीं सकते हैं, इनके ऊपर भी हमें ध्यान देने की जरूरत है। तो यहां पर कहा गया industries are responsible for four types of pollution, air, water, land and noise. Polluting industries also include thermal power plants. जो थर्मल पावर प्लांट्स होते हैं उसमें, उसकी वजह से भी पॉल्यूशन बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। सबसे पहले हम एयर पॉल्यूशन की बात कर लेते हैं। एयर पॉल्यूशन क्या होता है? एयर पॉल्यूशन का सिंपली मतलब है कि आपका जब एयर में बहुत हाई प्रोपोर्शन होगा अनडिजायरेबल गैसेस का, यानी जो आपके लिए हार्मफुल हैं, एनवायरनमेंट के लिए हार्मफुल हैं, ऐसे गैसेस जब बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे एयर में तो वो क्या कहलाएगा? आपका सिंपली एयर पॉल्यूशन कहलाएगा। जैसे कि sulphur dioxide, carbon monoxide, airborne particle, जिसमें कि आपका सॉलिड और लिक्विड पार्टिकल्स भी आ जाते हैं जो कि एयर में मिक्स हो जाते हैं, जैसे कि आपका डस्ट हो गया, स्प्रे हो गया, स्मोक हो गया, ये भी एक तरीके से एयर पॉल्यूशन करते हैं। तो स्मोक जो होता है वो आपको एमिट किया जाता है केमिकल और पेपर, पेपर फैक्ट्रीज के द्वारा, यानी जहां पर केमिकल बनाए जाते हैं, पेपर बनाए जाते हैं। इसके अलावा जहां पर ब्रिक्स को, अ, एक तरीके से पकाया जाता है, रिफाइनरीज होते हैं, स्मेल्टिंग प्लांट होते हैं, फोजल फ्यूल को बर्न करके जब, अ, वहां पर ये किसी भी रीजन से फोजल फ्यूल को जब बर्न किया जाता है तो क्या होता है, बहुत बड़ी संख्या में पॉल्यूशन होता है। और ये जो पॉल्यूशन है ये हमारे आसपास के एटमॉस्फेयर को नुकसान पहुंचा रहा है। और इन सभी प-, जो प्लांट्स होते हैं, industries होते हैं, इनसे टॉक्सिक गैस रिलीज होता है जो कि बहुत ही हजार्डस होता है लॉन्ग टर्म इफेक्ट के साथ। यानी एयर पॉल्यूशन क्या है सिंपली कि भैया वैसे गैसेस जो कि हमारे लिए, दूसरे एनिमल्स के लिए, एनवायरनमेंट के लिए हानिकारक हैं, वो एटमॉस्फेयर में बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं इन industries की वजह से, इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं। आगे यहां पर कहा जा रहा है कि air pollution adversely affect human health, animals, plants, buildings and atmosphere as a whole. Air pollution की वजह से सभी को नुकसान हो रहा है, इसको हमें जल्दी से जल्दी टैकल करने की जरूरत है। आगे आ जाता है वाटर पॉल्यूशन। वाटर पॉल्यूशन क्या है भैया? वाटर पॉल्यूशन होता है कि जब हमारा जो industries हैं, इंडस्ट्रियल वेस्ट छोड़ते हैं और एफ्लुएंट्स छोड़ते हैं, रिवर्स में छोड़ देते हैं, चाहे वो ऑर्गेनिक हो, इनऑर्गेनिक हो, वेस्ट हो, किसी भी तरीके का, उसको जब छोड़ दिया जाता है रिवर्स में, इससे हमारा जो वाटर पॉल्यूशन है वो होता है, ठीक है।
इसमें जो मेन कल्प्रिट है, यानी जो वैसे इंडस्ट्री जिनकी वजह से ये पॉल्यूशन बहुत ज्यादा होता है, ये हैं आपके paper industry, pulp industry, chemical industry, textile और dyeing industry, petroleum refinery, tannery या फिर इलेक्ट्रोप्लेटिंग इंडस्ट्री, ये सारे जो हैं ये बहुत ज्यादा पॉल्यूशन करते हैं। अब यहां पर आगे कहा जा रहा है कुछ एग्जाम्पल जैसे कि dyes, detergent, acid, salt, heavy metals, जैसे कि हेवी मेटल्स में आपके लेड और मरकरी, पेस्टिसाइड हो गए, फर्टिलाइजर हो गए, सिंथेटिक केमिकल हो गए जिसमें कि कार्बन है, प्लास्टिक, रबर, ये सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो कि आपके वाटर में छोड़े जाते हैं इंडस्ट्रीज के द्वारा, जिसकी वजह से वाटर पॉल्यूशन हमें देखने को मिलता है। ठीक है, इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि जो वाटर बॉडीज में जो लाइफ है, यानी जो आपका वाटर बॉडीज, एक तो वाटर आपको जरूरत है पीने के लिए, लेकिन वहां पर कुछ जीव जंतु जिंदा भी रहते हैं, उनके लाइफ को भी नुकसान होता है। ठीक है, साथ में आगे यहां पर कहा जा रहा है कि भाई देखो fly ash, phosphogypsum, iron and steel slags are major solid waste in India, यानी कि जो वाटर पॉल्यूशन करता है उसमें सॉलिड वेस्ट ये सारे ज्यादातर हैं। ठीक है, अब यहां पर आगे क्या है, आगे हमारे सामने है थर्मल पॉल्यूशन। अब ये थर्मल पॉल्यूशन क्या चीज होती है भैया? थर्मल पॉल्यूशन की बात करें तो थर्मल पॉल्यूशन कहने का मतलब है कि यहां पर ये वाटर के थर्मल पॉल्यूशन की बात की जा रही है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जो इंडस्ट्रीज होते हैं, फैक्ट्रीज होते हैं, उसमें जो आपका जो आपका वेस्ट मटेरियल छोड़ा जाता है वो आपको जनरली हॉट होता है, हीटेड होता है। जो वाटर छोड़ा जाता है वो काफी गर्म होता है, क्योंकि इंडस्ट्रीज में भैया गर्म किया जाता है वाटर को या फिर वेस्ट मटेरियल को। उसको जब हम हॉट वाटर के रूप में ही, यानी कि हॉट ही छोड़ देते हैं, किस चीज में, वाटर में, रिवर्स में या फिर पॉन्ड्स में, उसको ठंडा किए बिना, तो इसकी वजह से क्या होता है, थर्मल पॉल्यूशन होता है। उससे यह होता है कि वहां पर जो एक्वेटिक लाइफ मौजूद है, जो कि जलीय जीव मौजूद हैं पानी में, उनको काफी नुकसान होता है, पूरा इकोसिस्टम वाटर का नुकसान दे, नुकसान झेलता है। इसमें कहां से पॉल्यूशन होता है? जो आपको न्यूक्लियर पावर प्लांट से जो वेस्ट छोड़ा जाता है, न्यूक्लियर और वेपन प्रोडक्शन फैसिलिटीज जो होते हैं, उसकी वजह से क्या होता है, ये थर्मल पॉल्यूशन होता है। और इनकी वजह से क्या होता है, कैंसर होता है, बर्थ डिफेक्ट्स होते हैं, मिसकैरेज होते हैं, सॉइल और वाटर पॉल्यूशन जो है ये क्लोजली रिलेटेड होते हैं। ये क्या पॉइंट है, इसको हम डिस्कस करेंगे। ठीक है, यहां पर आगे कहा जा रहा है कि देखिए जो वेस्ट का डंपिंग है, जैसे कि ग्लास हो गया, हार्मफुल केमिकल्स हो गए, इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स हो गए, पैकेजिंग हो गए, इसकी वजह से इसके साथ ही सॉल्ट हो गए, गार्बेज रेंडर हो गए, ये सॉइल को यूजलेस बना देते हैं। अब यहां पर दो चीजें आपको ऐड की गई है। पहला तो आपको वाटर का thermal pollution, water pollution simply कह सकते हैं, और दूसरा सॉइल पॉल्यूशन। सॉइल पॉल्यूशन और वाटर पॉल्यूशन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। कैसे?
आपने इंडस्ट्री लिया, इंडस्ट्री से आपने वेस्ट छोड़ा, वेस्ट आपने कहां छोड़ा? नदी में छोड़ा या फिर किसी तालाब में छोड़ा। अब वो वेस्ट जो है वो उस वाटर को तो गंदा कर रहा है, साथ में उसके नीचे जो सॉइल है ना उसको भी खराब कर देता है, उसकी भी जो फर्टिलिटी है उसको खत्म कर देता है। वहां पर आपको कुछ आप उगा नहीं सकते हैं, कुछ उपयोग नहीं कर सकते हैं। और आप वहां का अगर वाटर बॉडी से वाटर पानी पीते हैं या फिर वाटर का इस्तेमाल करते हैं तो उससे आपको कैंसर वगैरह जैसी बीमारियां भी हो सकती हैं। अब यहां पर कहा जा रहा है कि जो ये सॉइल है ये और कैसे खराब होता है और कैसे ये अफेक्टेड होता है। ये होता है कि जब रेन वाटर यहां पर सॉइल के अंदर पहुंचाती हैं पॉल्यूटेंट्स को, जिसकी वजह से ग्राउंड वाटर भी आगे चलकर कंटेमिनेटेड होता है, हो जाता है और ये हमारे लिए हानिकारक बन जाता है। यानी कि सरफेस पर जो वाटर है वो तो गया, साथ में सॉइल भी गया, और सॉइल के साथ जब अंदर वो वाटर चला गया तो ग्राउंड वाटर भी हमारा क्वालिटी खराब हो गया, वो भी हमारे यूज करने के लायक नहीं रहा। आगे हमारे सामने है नॉइस पॉल्यूशन। नॉइस पॉल्यूशन क्या होता है भैया? आपको पता है कि बहुत हल्ला गुल्ला शोर मचता है ना, वही हमारा नॉइस पॉल्यूशन है। अब यहां पर देखिए नॉइस पॉल्यूशन से नुकसान क्या है। नुकसान यह है कि भैया बहुत इरिटेशन होता है, साथ में हमारा कान भी खराब हो सकता है, हमको हेडेक भी हो सकता है, हमको एक तरीके से हम स्ट्रेस में आ सकते हैं, टेंशन में आ सकते हैं नॉइस पॉल्यूशन की वजह से। बीपी बढ़ सकता है और भी बहुत तरीके की बीमारी हो सकती है। नॉइस पॉल्यूशन सिंपली है कि भैया अनवांटेड साउंड जब हमें इरिटेट करेगा, जो हमें पसंद नहीं है, म्यूजिक बजेगा तो अच्छी बात है, लेकिन बेकार का मशीन चल रहा है, साउंड हो रहा है तो क्या है, नॉइस पॉल्यूशन है, ठीक है। अब यहां पर एग्जांपल दिया गया कि जो इंडस्ट्रियल और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज होते हैं, जो मशीन्स चलते हैं, फैक्ट्री इक्विपमेंट होते हैं, जनरेटर होते हैं, सॉ होते हैं, इसके अलावा इलेक्ट्रिक ड्रिल, बहुत सारी चीजें होती हैं, इनकी वजह से क्या होता है, नॉइज पॉल्यूशन होता है, जिसके, जिससे कि लोगों के हेल्थ पर काफी ज्यादा इंपैक्ट पड़ता है। कैसे पड़ता है ये हमने बात कर ली। अब यहां पर आगे हमारा क्या, कंट्रोल ऑफ एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, यानी जो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है इन सारे पॉल्यूशन की वजह से, जिनको ऊपर हमने देखा, इसको हम कंट्रोल कैसे कर सकते हैं, इसको हम सुधार कैसे सकते हैं या इसको काबू में कैसे ला सकते हैं। तो यहां पर कहा जा रहा है कि every litre of waste water discharge by our industry pollute eight times the quantity of water, यानी कि अगर हम एक लीटर वाटर डालते हैं, डिस्चार्ज करते हैं, गंदा वाटर डिस्चार्ज करते हैं, तो उससे क्या होता है, आठ लीटर साफ पानी खराब हो जाता है, यूज करने लायक नहीं रहता है। तो यहां पर हम कैसे इंडस्ट्रियल पॉल्यूशन को कंट्रोल कर सकते हैं, industrial pollution of fresh water को रिड्यूस करने के कुछ सजेशन दिए गए हैं। सबसे पहले हम क्या करें, हम वाटर का यूज मिनिमाइज करें। कैसे? हम वाटर को जो इंडस्ट्री में यूज कर रहे हैं उसको रीयूज करें, रिसाइकल करें, ताकि दो ये दो से तीन बार हम उसको एक तरीके से या तो रीयूज करें या फिर जब हम उसको वाटर बॉडी में छोड़ें तो प्रोसेस करके साफ करके छोड़ें, ठीक है। साथ में harvesting of rain water to meet water requirement, water harvesting करने की बात की जा रही है। साथ में treating hot water and effluents before releasing them into rivers and ponds, नदियों और तालाबों में छोड़ने से पहले हॉट वाटर को ठंडा कर दें, गंदे पानी को साफ कर दें, ताकि एक्वेटिक लाइफ को नुकसान ना हो और साथ में हमें भी कोई नुकसान ना हो, ठीक है। यहां पर आगे क्या कहा जा रहा है, यहां पर आपको तीन फेजेस बताए गए हैं जिसमें कि हम इंडस्ट्रियल एफ्लुएंट्स का क्या कर सकते हैं, प्रोसेस कर सकते हैं। तीन फेजेस क्या हैं? पहला तो भैया प्राइमरी ट्रीटमेंट, पहला स्टेज में क्या है, हम मैकेनिकल तरीका उपयाएंगे, उपयोग करेंगे, जैसे स्क्रीनिंग करेंगे, ग्राइंडिंग करेंगे, फ्लकुलेशन करेंगे, सेडिमेंटेशन करेंगे। ये सारे प्रोसेस हैं जिनके जरिए हम क्या कर सकते हैं, वाटर को ट्रीट कर सकते हैं। सेकेंडरी ट्रीटमेंट होगा बायोलॉजिकल प्रोसेस के जरिए, मतलब कि कुछ केमिकल्स या फिर आपका कुछ आपके ऑर्गेनिज्म का बायो और आपको जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है उनका उपयोग करके हम वाटर ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इसके बाद टर्शियरी ट्रीटमेंट होता है जिसमें कि बायोलॉजिकल, केमिकल, फिजिकल प्रोसेस सभी इस्तेमाल करते हैं, जिसमें कि वेस्ट वाटर को हम क्या करते हैं, रिसाइकल भी करते हैं, ठीक है। आगे हमारे सामने क्या है, आगे यहां पर बताया गया है कि भैया देखो ग्राउंड वाटर का अगर हम ओवर ड्रॉ करते हैं, ओवर यूज करते हैं, बहुत ज्यादा जमीन के नीचे से पानी निकालते हैं, जो कि आपको मेनली इंडस्ट्री की बात हो रही है कि इंडस्ट्री बहुत ज्यादा अगर ग्राउंड वाटर का उपयोग करता है, जिससे क्या होगा, ग्राउंड वाटर रिसोर्सेज जो हैं वो नीचे चले जाएंगे। इससे हमको क्या करना है, बचना है, ग्राउंड वाटर को हमें बचा कर रखना है, ग्राउंड वाटर की लेवल को बना कर रखना है, ठीक है। इसके अलावा कहा जा रहा है कि जो पार्टिकुलेट मैटर है एयर में, उसको रिड्यूस कैसे किया जाता है, उसको रिड्यूस किया जा सकता है अगर जो चिमनी होते हैं जहां से धुएं निकलते हैं, यहां पर हम स्मोक स्टैक लगा दें, यहां नहीं यहां पर स्मोक फिल्टर्स लगा दें, जैसे कि आपको जिसमें कि इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स होते हैं, फैब्रिक, फैब्रिक फिल्टर हो, स्क्रबर हो, इनर्शियल सेपरेटर्स हो, ये सारे हो, ऐसे फिल्टर लगा दें जो कि इन केमिकल्स को एयर में जाने से रोके, तो उससे हम क्या कर सकते हैं, हमारे एयर को पॉल्यूट होने से बचा सकते हैं। आगे यहां पर क्या कहा जा रहा है, smoke can be reduced by using oil और gas instead of coal in factories. अगर हम कोल के जगह पर ऑयल और गैसेस का इस्तेमाल बढ़ा दें तो हम पॉल्यूशन को काफी हद तक कम कर सकते हैं। इसके अलावा आगे कहा जा रहा है machinery and equipment can be used and generator should be fitted with silencer, यानी कि नॉइस पॉल्यूशन को कम करने के लिए हम जनरेटर में साइलेंसर लगा दें।
जो मशीनरी है और जो इक्विपमेंट है उसमें भी साइलेंसर लगा दें, मतलब साउंड कम करने की कोशिश करें। अब यहां पर कहा जा रहा है कि almost all machinery can be redesign to increase energy efficiency and reduce noise, यानी कि सभी मशीन को हम फिर से डिजाइन करें इस रूप से कि वो साउंड कम करें और एनर्जी एफिशिएंट ज्यादा हो, मतलब कम से कम एनर्जी का उपयोग करें। इसके अलावा कहा जा रहा है कि भाई नॉइज एब्जॉर्बिंग मटेरियल को यूज कर सकते हैं लोगों के लिए, जैसे कि ईयर प्लग्स हो गए, ईयरफोन हो गए, ताकि लोगों को जो कान में हेडेक इस तरीके के प्रॉब्लम्स है उससे बचाया जा सके। इसके अलावा आगे कहा जा रहा है the challenge of sustainable development requires integration of economic development with environmental concerns. जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो इसमें हमें इकोनॉमिक डेवलपमेंट और एनवायरमेंटल कंसर्न दोनों को साथ में लेकर चलने की जरूरत है। अब यहां पर आगे क्या है, आगे यहां पर है एनटीपीसी शोज द वे। एनटीपीसी क्या है भैया? एनटीपीसी हमारे देश का मेजर पावर प्रोवाइडिंग कॉर्पोरेशन है, जो कि पावर प्रोवाइड करता है इंडिया में। इसको आईएसओ सर्टिफिकेशन है, ये सारी चीजें काम के नहीं है। काम की क्या है कि भैया देखो, कॉर्पोरेशन जो है वो काफी एक तरीके से कोशिश कर रहा है कि नेचुरल एनवायरनमेंट को प्रिजर्व किया जाए, जैसे कि वाटर, ऑयल, गैस, फ्यूल्स, इन सभी जगहों पर एक तरीके से प्रिजर्व किया जाए। ठीक है, आगे यहां पर क्या है, ये कैसे हो पाया, ये कैसे कर रहा है, ये आपको तरीका यहां पर बताया गया है। Optimum utilization of equipment, adopting latest technique and upgrading existing equipment, यानी सभी इक्विपमेंट को हम अपग्रेड करें, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें, वेस्ट जनरेशन को मिनिमाइज करें। कैसे? जो ऐश बनता है, यानी जो आपको आग लगाने पर जो राख बनता है उसका यूटिलाइजेशन करके। इसके अलावा इकोलॉजिकल बैलेंस बनाने के लिए ग्रीन बेल्ट बनाए गए। इसके अलावा जो स्पेशल पर्पस व्हीकल है एफोरेस्टेशन, यानी पेड़ लगाने के लिए बहुत सारा काम किया गया। इसके अलावा क्या किया गया, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन को कम करने के लिए एस पॉन्ड मैनेजमेंट तरीका अपनाया गया, एस वाटर मैनेज रिसाइकलिंग किया गया। इसके अलावा लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट किया गया, इकोलॉजिकल मॉनिटरिंग किया गया। इसके अलावा ऑनलाइन डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम किया गया सभी पावर प्लांट्स के लिए। इस तरीके से क्या किया गया, बहुत हद तक कंट्रोल किया गया पॉल्यूशन को। किस तरीके के पॉल्यूशन को, जो वाटर पॉल्यूशन है, एयर पॉल्यूशन, सभी तरीके के पॉल्यूशन को। ठीक है, तो यहां पर हमारा क्या होता है, ये चैप्टर खत्म होता है। इस चैप्टर का हम एक और वीडियो करेंगे जिसमें कि हम क्या करेंगे, नोट से सभी क्वेश्चन के साथ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के साथ, सभी के साथ हम इस चैप्टर को फिर से डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए हम क्या करते हैं, आपसे विदा लेते हैं। तब तक के लिए गुड बाय।